Hello hello hello, good afternoon, good afternoon everyone, a very very good afternoon everybody, welcome welcome welcome. चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सभी लोगों का बहुत बहुत welcome है आज के बड़े इंपॉर्टेंट सेशन में, और खासकर जब हमारा पेपर बिल्कुल सामने हो तब तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला सेशन। तो चलिए इसी चीज़ को दिमाग में रखते हुए बच्चों स्टार्ट करते हैं सेशन को। रेडी हैं सभी लोग? तो प्लीज़ बच्चों सबसे पहले तो बिना किसी समस्या के चुपचाप से जहाँ जहाँ जो जिस ग्रुप में जानता है वहाँ शेयर कर दीजिए, सो that इस फ्री सेशंस का सो सभी लोग फ़ायदा जो है वो उठा पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों और ओपन करते हैं हमारी आज की टॉप हंड्रेड क्वेश्चन की फाइल, सो that कि हम लोग प्रॉपर वे में स्टार्ट कर पाएँ। पहले एक बार मेरी वॉइस और आवाज़ दोनों आपको क्लियर हो। Very good very good, ready हैं सभी लोग? और कोशिश कीजिएगा बच्चों आंसर्स सब आंसर करें, मतलब जितने बच्चे हैं सब आंसर करें। कोशिश यही करिएगा कि सब आंसर करें, जिससे कि फ़ायदा सबसे बड़ा यही होता है कि अगर सब आंसर करेंगे तो एक तो आपको रिवीजन भी होगा, ऑटोमेटिकली याद भी होता जाएगा, ठीक है। और टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस हम लोगों के होने वाले हैं बच्चों, तो टाइम का कोई लिमिट नहीं है। होने को एक घंटे में भी ख़त्म हो सकता है, होने को दो घंटे में भी हो सकता है, होने को तीन घंटे में भी हो सकता है, डिपेंड करता है। बट ये है कि मैं वेस्ट ऑफ टाइम नहीं करूंगा आप लोगों का, क्योंकि पेपर का टाइम है। तो ये जो स्टार्टिंग में मैं चीज़ें बोल भी रहा हूँ, ये सिर्फ स्टार्टिंग में बोल रहा हूँ, बोल रहा हूँ, आगे हम इन चीज़ों पे ज़्यादा बात नहीं करेंगे, सीधा क्वेश्चन टू क्वेश्चन चलेंगे, ठीक है। बस थोड़ा सा मुझे अरेंज करने दीजिए चीज़ें, ताकि जब मैं एक साथ में स्टार्ट हो जाऊँ तो फिर कोई रुकने का सीन ना हो। चलिए चलिए तो शुरू करें। वेरी गुड वेरी गुड, शुरू करते हैं बच्चों, ठीक है ना। तो ज़्यादा लंबा चौड़ा एक्सप्लेनेशन नहीं रखेंगे, एक्सप्लेनेशन बड़ा स्ट्रेट रखेंगे, ठीक है। एक्सप्लेनेशन बहुत स्ट्रेट रखेंगे और सीधा सीधा। एक सेकेंड ना, चलिए, तो यहाँ पे बच्चों हमारा पहला क्वेश्चन है, let's begin from the question number one. The first question we have, देखिए ज्यादा हमारा फोकस रहेगा बच्चों प्रोजेक्शंस वाले पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। देखिए यहाँ पॉइंट लाइन प्रोजेक्शंस पे क्वेश्चन इतने ज्यादा नहीं है। क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट हमारे अभी आने वाले पेपरों में है वो है हमारे ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन और जो बेसिक्स होता है इंस्ट्रूमेंट और स्केल्स का, तो उस हिसाब से क्वेश्चन को ज्यादा हमने डिजाइन किया है, ठीक है, ताकि अपकमिंग एग्जाम में जो पैटर्न आने वाला है उसके हिसाब से क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए let's begin. The top view of an object is shown on which plane. तो बच्चों किसी भी ऑब्जेक्ट का जो टॉप व्यू है, ठीक है, टॉप व्यू है वो किस प्लेन पे दिखाई देता है। चलिए बच्चों शुरू करें आंसर करना, प्लीज सभी लोग आंसर करें बच्चों, तभी मजा है कि जब आंसर आप सब लोग करेंगे, ठीक है। The top view of an object is shown on which plane, is shown on which plane. तो टॉप व्यू आपको बच्चों किस प्लेन में दिखाई देगा? तो वी ऑल नो दैट कि टॉप व्यू हमें किस प्लेन में दिखाई देगा। तो अगर हम वर्टिकल प्लेन की बात करते हैं या हॉरिजॉन्टल प्लेन की बात करते हैं तो हमें पता है बच्चों कि अगर हम कहीं पर भी ऑब्जेक्ट रखते हैं, यहां रखेंगे, यहां रखेंगे, यहां रखेंगे या यहां रखेंगे, we got the top view on the horizontal plane, ठीक है ना। हमें टॉप व्यू कहां मिलता है? हमारे हॉरिजॉन्टल प्लेन में ही मिलता है। तो we got the top view in the horizontal plane, जिसको हिंदी में हम क्षैतिज तल बोलते हैं। शुरुआत के क्वेश्चन में मैंने हिंदी वर्ड यूज किए हैं ताकि आपको मेन मेन चीजों की हिंदी पता चल जाए, उसके बाद फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर है? दैट इज द हॉरिजॉन्टल। बिल्कुल सही, सभी लोगों का सही आंसर है, किसी का गलत नहीं है, मतलब कोई दिक्कत नहीं है ऐसे क्वेश्चन में। What is the angle of inclination towards right in italic lettering. तो मैंने बच्चों जो लेटर राइटिंग है इस पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं लिए हैं, सिर्फ एक आधा जो बहुत स्टैंडर्ड का क्वेश्चन है। जैसे कि हम इटैलिक जब लेटर राइटिंग करते हैं, इटैलिक मतलब जो इस फॉर्म में लिखी जाती है, ठीक है ना, तो उसमें जो एंगल होता है बच्चों, वो एंगल हम लोग क्या लेके चलते हैं। तो जो इटैलिक लेटर राइटिंग होती है उसमें जब इंक्लिनेशन टूवर्ड्स राइट हम करते हैं तो वो एंगल हमारा क्या होता है, towards right, towards right inclination angle क्या होगा बताएं बच्चों। टूवर्ड्स राइट हमारा इंक्लिनेशन एंगल क्या होगा, जल्दी आंसर करें, सभी लोग आंसर करें। 45 डिग्री, 75 डिग्री, 30 डिग्री क्या होगा? टूवर्ड्स राइट पूछ रहा है बच्चों। तो ये तो आप अंदाजे से भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत जगह आप लोगों ने ऑलरेडी देखा है, ठीक है ना। विद द, अब याद रखिए ये भी ध्यान रखना है आपको, एंगल किसके साथ पूछ रहा है, विद द हॉरिजॉन्टल पूछ रहा है या विद द आपको वो पूछ रहा है, क्योंकि यहाँ पे याद रखिए एंगल जब आप बनाएंगे तो कोई भी लेटर का एंगल तो आप ये इस तरह देख रहे हैं, तो वर्टिकल के साथ याद रखिए, ऐसे इसने क्वेश्चन में पूछा नहीं what is the angle of inclination towards right in italic letter writing. अब टूवर्ड्स राइट बोला ना, टूवर्ड्स राइट तो मतलब टूवर्ड्स राइट यहां से नहीं हुआ एंगल, टूवर्ड्स राइट मतलब यहां से हुआ। बहुत बच्चे यहाँ पे 75 डिग्री आंसर कर रहे हैं, बहुत बच्चे यहाँ पे 75 डिग्री आंसर कर रहे हैं और मैं बता दूं बच्चे जो 75 कर रहे हैं उन सबका गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप ये नहीं देख रहे, वो झुकाव बोल रहा है, दाईं ओर झुकाव। तो दाईं ओर झुकाव मतलब यहां से यहां, यहां से यहां, तो ये है बच्चों 15 degree. This is 75 degree, horizontal के साथ 75 डिग्री होता है बच्चों। क्लियर है? तो यहां आप सबका गलत हो जाएगा, आंसर इज 15 डिग्री। समझ आ रही बात? यहां आप सबका गलत हो गया है, काफी बच्चों का 50% से ऊपर वालों का गलत हो गया है। तो यही मैंने कहा, इसी चीज का ध्यान रखना है बच्चों, क्वेश्चन को समझना है, ध्यान से पढ़ना है, नहीं तो आने के बाद भी गलत हो जाएगा, जबकि पता सबको था, ठीक है ना। जिनको, जिन्होंने 75 डिग्री भी दिया मतलब आंसर उनको भी पता था, लेकिन पूछने का तरीका बदल गया तो आंसर गलत, ठीक है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन जब आपको पूछने होंगे कितने क्वेश्चन हो गए मुझसे पूछ लीजिएगा, यहाँ नंबर स्लाइड नंबर है, बट आपको दिखेगा नहीं, छोटा है इसलिए घबराइएगा मत कितने हो गए। अभी तीसरा क्वेश्चन हमारे पास ये है, अब तीसरा नहीं चौथा क्वेश्चन समझ लीजिए, दूसरा question, next question. In orthographic projection the rays which rays are assumed to be, in orthographic projections rays are assumed to be. तो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन बच्चों हम कोई भी बनाते हैं, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब अभी एनएचपीसी के हिसाब से बोलो तो मुझे लगता है ये क्वेश्चन आ जाएगा। In orthographic projections the rays are assumed to be, तो बच्चों ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन जो हम लेते हैं उसमें रेज कैसे लेते हैं हम, क्या बताया था मैंने कल लेक्चर भी लिया था, पैरेलल, ठीक है ना, पैरेलल आपस में पैरेलल होती हैं, स्ट्रेट होती हैं, स्ट्रेट पैरेलल होती हैं, and perpendicular to the plane होती हैं, and perpendicular to the plane. ये तीनों में से कोई भी स्टेटमेंट आपको दे सकता है, perpendicular to the projection plane, projection plane के परपेंडिकुलर होती हैं। तो अब यहाँ पे हम देखें diverge from station point, station point से क्या डाइवर्ज होती हैं, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता, कन्वर्ज भी नहीं होती हैं, ठीक है ना, बी पैरेलल, अब यहाँ सिर्फ पैरेलल लिखा है तो वही आंसर हम लोग करेंगे, बी पैरेलल, बिल्कुल सही, C is the correct answer. Very good बच्चों, वेरी गुड, प्लीज सभी लोग आंसर करें बच्चों, सभी लोग आंसर करें, तभी मजा है इस सेशन को अटेंड करने का कि सब लोग आंसर करें, दिखा दें कि Mechanical में हम कितने एक्टिव हैं, ठीक है ना, और सिलेक्शन लेना है बच्चों इस प्लेटफॉर्म से कैसे भी करके, ठीक है। Dimension line should not dash to each other बच्चों, डायमेंशन लाइन जो होती है वो should not dash to each other, parallel to each other, cross to each other, perpendicular. देखो शुड नॉट, नॉट बोल रहा है बच्चों, ध्यान दीजिएगा, वो इनमें से ऐसा क्या नहीं करती हैं। तो देखो अगर मैं कोई डायमेंशन ऐसे किसी ऑब्जेक्ट की दिखा रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है डायमेंशन लाइन जो है वो आपस में पैरेलल तो हो सकती हैं, ये यहां से यहां तक दिखाया, यहां से तो पैरेलल हो सकती हैं एक दूसरे के, परपेंडिकुलर भी हो सकती हैं, है ना, यहां से यहां भी दिखा सकता हूं, तो पैरेलल परपेंडिकुलर हो सकती हैं। क्या इंक्लाइंड हो सकती हैं? इट कैन बी पॉसिबल, अगर मैं ये ऐसे रहा तो मैं ऐसे भी तो दिखा सकता हूं।
inclined also, तो ये भी हो सकता है। तो क्या नहीं हो सकता? क्रॉस नहीं कर सकता है। मैं ऐसा नहीं कर सकता कि यहाँ से मैं क्रॉस करके यहाँ दिखा दूँ कि भैया यहाँ से यहाँ तक का डायमेंशन ये है, ऐसा नहीं दिखा सकता ना। तो दैट नॉट बी क्रॉस। तो B is the correct answer, B is the correct answer. Very good, very good. सब आंसर करें बच्चों, जितने बच्चे लाइव हैं सब आंसर करें। मैं बता रहा हूं आपको तभी ये क्वेश्चन याद होंगे, रिवीजन का टाइम नहीं है आपके पास। यस करो मेरे साथ और खत्म, क्लियर है? तो सब आंसर करें फटाफट फटाफट, सारे चैट में आंसर करने चाहिए। ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आप चाहते हो कि सच में चेंज आए आपके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, engineering drawing which of the following is known as soft grade pencil. बताओ बच्चों, Engineering Drawing में सॉफ्ट ग्रेड पेंसिल जो है वो हमारी कौन सी होती है? सॉफ्ट ग्रेड पेंसिल आपको पूछ रहा है, इनमें से हमारी कौन सी होती है? तो आपको याद होगा बच्चों, Engineering Drawing में हम जो पेंसिल यूज करते हैं उसके पूरे ग्रेड मैंने समझाए हुए हैं आपको, स्टार्टिंग से मैं बता देता हूँ। अभी ऐसे एक दो क्वेश्चन और भी आएँगे तो आपको मैं बता देता हूँ। नाइन एच है, सिक्स एच है, फाइव एच है, है ना, ये हमारे इधर से इधर को बढ़ते रहते हैं। फोर एच है, थ्री एच है, टू एच है, ठीक है, फिर एच है, फिर एच के बाद क्या होता है, एफ आता है, एच के बाद क्या आता है, एफ आता है, फिर एच बी शुरू हो जाता है, फिर बी शुरू हो जाता है, फिर बी में भी वही चलता है, टू बी थ्री बी, फिर two B three B four B, ऐसे चलता है। फिर ये भी जाता है पूरा कहाँ तक, फाइव सिक्स और सेवन बी तक, फाइव बी सिक्स बी और लास्ट सेवन बी तक। तो ये है बच्चों हमारे ग्रेड इधर से, ठीक है ना। तो यहाँ हम होते हैं सबसे ज्यादा हार्डेस्ट में, यहाँ होते हैं हम सबसे ज्यादा हार्डेस्ट में, और यहाँ हम होते हैं सबसे ज्यादा सॉफ्टेस्ट में, ठीक है। तो उधर वाला होता है सबसे हार्डेस्ट, ये होता है सबसे सॉफ्टेस्ट। एफ होता है बच्चों फर्म, फर्म मतलब मीडियम टाइप, ठीक है ना, फर्म हो जाता है मीडियम टाइप, ठीक है ना। और एच बी, एच बी सबसे ज्यादा कॉमन यूज है तो इसको फर्म बोलते हैं, और एच बी को हम एक्चुअली में मीडियम बोलते हैं क्योंकि सबसे कॉमन यूज यही होता है, ठीक है। तो ये है। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि नोन एज सॉफ्ट, इनमें से किसको सॉफ्ट ग्रेड बोलेंगे बच्चों? तो ऑब्वियस सी बात है एच वाले एफ हमारा फर्म हो गया, सिक्स एच टू एच ये हमारे हार्ड वाले कैटेगरी के हो गए, तो बचा क्या, three B is the softest. तो यहाँ पे सॉफ्टेस्ट कौन सा होगा, three B, three B is the correct answer, ठीक है ना। Very good, very good, A is the correct answer, सही है। तो ये पूरा ग्रेड याद रखिएगा बच्चों, जो बताया मैंने, ऐसे सारे क्वेश्चन आपके इसी से होंगे, क्लियर है। Next, projection of an object shown by three view is known as. तो बच्चों वो प्रोजेक्शन ऑब्जेक्ट का जिसमें हम तीन व्यू से ऑब्जेक्ट को शो करते हैं, ठीक है ना, वो हमारा प्रोजेक्शन क्या कहलाता है बच्चे? वो प्रोजेक्शन हमारा क्या कहलाता है जिसमें थ्री व्यू से हम लोग शो करते हैं, बताएँ। Projection of object shown by three views, तो किसमें बनाते हैं हम, front, side, top, that is called orthographic projection, that is called orthographic projection, clear है, that is called orthographic projection. Very good, very good.
Very good, very good, that is called orthographic projection. Next question, the spacing between the section line should be. बच्चों सेक्शन लाइन जो हमारी ड्रॉ होती है, आपने डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइन भी लिए, लेकिन लाइन पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन अभी ज्यादा नहीं आ रहे हैं, लेकिन आ तो सकते ही हैं, तो बेसिक मैंने क्वेश्चन लिया हुआ है लाइंस के ऊपर भी। तो जैसे आपको बोलता है कि सेक्शन लाइन के बीच में स्पेसिंग कितनी होती है बच्चों, तो जो हमारी सेक्शन लाइन, अभी लाइन पे क्वेश्चन आएगा तब देखिएगा आप लाइन को किस तरह की क्या है, ठीक है। तो जो हमारी सेक्शन लाइन होती है बच्चों, उसके बीच की स्पेसिंग जो है वो कितनी होती है, जल्दी बताएँ, जल्दी बताएँ, जल्दी, कहाँ मिलेगी, कितनी होती है बच्चों लाइंस के बीच की स्पेसिंग। आंसर करें बच्चों फटाफट, ऐसे नहीं कि बोल ही नहीं रहे आंसर, बस ऐसे ही देख रहे हैं, मजे ले रहे हैं, ठीक है। That is very good, A B A B, चलो ए और बी में कंफ्यूजन है, that is called two to three M M, याद रख लीजिएगा, that is called two to three M M की स्पेसिंग होती है हमारी सेक्शन लाइन के बीच में, ठीक है ना। Very good. Next question, the included angle of hexagon. बच्चों हेक्सागन सबको पता है, हेक्सागन हम कहीं भी बनाते हैं उसका इंक्लूडेड एंगल क्या होता है, that is called 120 degree. अगर मैं सिंपल हेक्सागन भी बना रहा हूं तो उसका इंक्लूडेड एंगल क्या होगा, दैट इज कॉल्ड 120 डिग्री। तो ये तो एक जनरल क्वेश्चन है, ठीक है ना, बस मैंने ऐसे ही ले लिया कि इस तरह के भी कई बार क्वेश्चन जो है छोटे मोटे आ जाते हैं, बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला है for measurement and drawing an angle dash is use. अभी मैंने जो बता रहा हूँ ना ईडी के पूरे क्वेश्चन मैंने डाले हैं आपके पेपर के हिसाब से, जो आपके पेपर में आ सकते हैं, ठीक है ना। Thank you, thank you everyone. चलिए चलिए चलो, क्या है, for measurement and drawing an angle dash is used. बच्चों scale protractor, T square, divider. आपको पता है बच्चों कि drawing an angle, angle measurement और ड्रॉ करने के लिए एंगल के लिए हम इनमें से क्या यूज करेंगे, तो ऑब्वियस ही बात है बच्चों, हमारा सिंपल सिंपल सा फंडा है, यहाँ पे हमारे पास क्या ही है, डिवाइडर है और प्रोटेक्टर है, है ना। तो वी ऑल नो दैट कि एंगल के लिए हमारे पास क्या है, दैट इज कॉल्ड प्रोटेक्टर, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। Next question, the angle that isometric lines makes with each other, make with each other is. तो बच्चों वो एंगल जिससे आइसोमेट्रिक लाइंस जो है ड्रॉ होती हैं, the angle that may that isometric lines make with each other is, वो एंगल हमारा कितना होता है बच्चों, आइसोमेट्रिक व्यू सबने बनाया हुआ है, ठीक है ना। तो वो आइसोमेट्रिक व्यू जो हम बनाते हैं, ठीक है, आइसोमेट्रिक व्यू जो हम बनाते हैं उसमें वो एंगल हम लोग क्या लेके चलते हैं बच्चों, तो आपको पता है 45, 60, 90, 120। जल्दी बताएं, आपने कोई भी आइसोमेट्रिक व्यू बनाया बच्चों, हॉरिजॉन्टल के साथ कुछ ऐसा आपने आइसोमेट्रिक व्यू बनाया इस तरह का, तो ये एंगल आपका क्या होगा, दैट इज कॉल्ड 120, 120 और 120। मैंने आपको बताया बच्चों आइसोमेट्रिक जहां तीनों एंगल ऐसे सेम होते हैं, जहां दो एंगल सेम होते हैं वो डायमेट्रिक कहलाता है, और जहां पे हमारे तीनों एंगल अलग होते हैं वो ट्राइमेट्रिक कहलाता है, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा, दैट इज कॉल्ड 120, ठीक है। और जहां डायमेट्रिक, ये है हमारा आइसोमेट्रिक। मैं बता देता हूं और भी अगर पूछे कोई, आइसोमेट्रिक के अलावा अगर डायमेट्रिक पूछे, ठीक है, फिगर तो मैं ऐसी बना दे रहा हूं, डायमेट्रिक पूछे तो याद रखिए ये 140 हो जाता है, ये 140 हो जाता है और ये हो जाता है 80, ठीक है ना, ये हो जाता है 80। क्लियर है? ठीक है, समझ आई बात? तो ये ध्यान रखिएगा बच्चों, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which type of views is used to provide clarity and interior features of a part? Which type of views is used to provide clarity and interior feature of a part? इनमें से बच्चों कौन सा व्यू है जो हमें ज्यादा बेहतर क्लैरिटी और इंटीरियर फीचर्स देता है किसी भी ऑब्जेक्ट के, वो इनमें से कौन सा व्यू कहलाता है? अब देखो सबसे पहली बात, क्लैरिटी के लिए तो हम कंफ्यूज हो भी सकते थे कि ये वाला होगा या वो वाला होगा, ठीक है ना। अच्छा किसी क्वेश्चन में, अच्छा बच्चे किसी क्वेश्चन में भी कंफ्यूजन होगा ना, प्लीज स्क्रीनशॉट ले लेना बस। किसी भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन होगा स्क्रीनशॉट ले लेना अगर आपको लगेगा, क्योंकि अभी हम कंटिन्यूएशन में चल रहे हैं तो हो सकता है कोई मिस अगर हो गया हो तो स्क्रीनशॉट ले लेना, भेज देना, उसको कंफर्म कर देंगे। Which type of view is used to provide clarity and interior feature of a part? तो बच्चों इंटीरियर जो फीचर बोल दिया ना उसने, इंटीरियर, अब इंटीरियर इनमें से किसी से भी व्यू से हमें नहीं मिलेंगे। इंटीरियर फीचर सिर्फ किससे मिलेंगे? सेक्शन व्यू से। इंटीरियर फीचर हमें सिर्फ सेक्शन व्यू से दिखाई देंगे कि अंदर क्या है, ठीक है ना, जब हम सेक्शन कट करेंगे। अब कोई बॉडी है जिसमें ऐसा होल हो रखा है तो बाकी सबसे हम होल देख सकते हैं, लेकिन होल के अंदर क्या है ये हम सिर्फ कटिंग सेक्शन व्यू से देख सकते हैं, जिसमें हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा कि भाई इस होल में अंदर क्या है, समझ रहे ना। तो that is a section view जिसमें हम हैचिंग करके दिखाते हैं, क्लियर है। तो अगला question, in first angle projection system the right hand side view of an object is drawn. बताओ बच्चों, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन सिस्टम में राइट हैंड साइड व्यू जो है हमारा वो हमें कहां दिखाई देता है, बताइए। फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन सिस्टम में राइट हैंड साइड व्यू हमारा हमें क्या दिखाई देता है? जब हम फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन की बात करते हैं बच्चों तो हमारा क्या है, there is a front view. सबसे पहले हमें फ्रंट व्यू देखने को मिलता है, उसके नीचे हमें टॉप व्यू देखने को मिलता है, और इधर हमें साइड व्यू देखने को मिलता है। फ्रंट व्यू के साइड में साइड व्यू देखने को मिलता है, और वो साइड व्यू किस तरह का होता है, जहां पे हमारा लेफ्ट साइड में राइट साइड व्यू और राइट साइड में लेफ्ट साइड व्यू। तो याद रखिए first angle projection, the right hand side view of an object is left of the elevation, left of the elevation. C is the correct answer, जो कि सभी का सही है, जो कि सभी का सही है। क्लियर है?
ठीक है, चलिए एक सेकेंड ना, जरा मैं इस ग्रुप में भी शेयर कर दूं, बच्चों के मैसेज आ रहे हैं। बच्चों को यार क्लास यूट्यूब में सबको पता है यूट्यूब में चल रही है, तब भी नहीं मिलते यूट्यूब में। ठीक है, अच्छा एक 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 क्वेश्चन में बच्चों को कंफ्यूजन हो रहा है, वो मैं वापस उस पर थोड़ा सा आ जाता हूँ। एक फिफ्थ क्वेश्चन में बच्चों को अभी भी कंफ्यूजन हो रहा है, कई बच्चे चर्चा कर रहे हैं तो मैं बता देता हूँ। देखो इस क्वेश्चन में बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि projection of object shown by three view, तो थ्री व्यू बच्चे आइसोमेट्रिक सोच रहे हैं कि इसका आंसर आइसोमेट्रिक होना चाहिए। देखिए वो थ्री व्यू, ये जो बच्चों थ्री व्यू दिखते हैं ना आपको, ये थ्री व्यू एक ही व्यू है, मतलब सिंगल व्यू में आपको तीन डायमेंशन दिख रही हैं। ये three dimension in a single view है। आप इसके लिए कोई तीन डायग्राम नहीं बना रहे ना, थ्री व्यू से मतलब है जब आप टॉप, फ्रंट और साइड दिखा रहे हैं, तो दैट इज कॉल्ड ऑर्थोग्राफिक। समझ ले क्वेश्चन को समझिए, कंफ्यूज मत होइए। ये जो थ्री व्यू है ना, ये थ्री व्यू आपको सिंगल व्यू में दिख रहा है, एक ही तो देख रहे हो आप व्यू, ऐसा तो नहीं देख रहे अलग अलग। तो सिंगल व्यू में आपको थ्री साइड्स दिख रही हैं, ठीक है ना। तो तीन डायमेंशन जिसमें दिखती है, ये भी क्वेश्चन आएगा आइसोमेट्रिक के ऊपर अलग से, बट यहां पे आंसर जो है वो ऑर्थोग्राफिक ही रहेगा जिस तरह से पूछा गया है। क्लियर है, समझ में आ गई बच्चों बात? क्लियर है, समझ में आ गई? Very good, very good. Next question, the unit of representative factor. बच्चों आरएफ की यूनिट क्या होती है बच्चों? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताइए आरएफ की यूनिट क्या होती है, जल्दी बताएं बच्चों, आंसर करें। नहीं, कई बच्चों को क्लियर नहीं था ना बच्चे, इस चक्कर में लेना पड़ा ना, कोई बात नहीं, अब क्लियर हो गया। हम्म, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए चलिए फटाफट आंसर करें। क्या बोल रहा है बच्चों, यहाँ पे हमारे पास यूनिट और रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर आप लोगों को पढ़ाया था बच्चे, है ना, रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर बता रखा है आप लोगों को आरएफ। एक सेकेंड, मेरा स्क्रीन छोटा क्यों जा रहा है बार बार? मेरी आ, आप लोगों को कमेंट तो दिख रहे हैं ना सबके? चलो ठीक है, एक सेकंड इसको बड़े स्क्रीन में कर देते हैं। ठीक है, ठीक है, चलिए बच्चों, तो हाँ क्या बोल रहे हैं, बोल रहा है रिप्रेजेंटेशन फैक्टर। अब बच्चों जब हम स्केलिंग करते हैं तो ये आर एफ का रिप्रेजेंटेशन फैक्टर का फर्क पड़ता है कि रिड्यूसिंग स्केल है कि एनलार्जिंग स्केल है, ठीक है ना। तो यहाँ पे और कोई मतलब नहीं होता, रिप्रेजेंटेशन फैक्टर ऊपर लिखा है वैसे, रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर का सीधा सीधा अर्थ क्या होता है कि कोई ऑब्जेक्ट की लेंथ क्या है और उसकी एक्चुअल लेंथ क्या है। मतलब लेंथ ऑफ एन ऑब्जेक्ट जो आपने ड्रॉ किया है, लेंथ ऑफ एन ऑब्जेक्ट आप क्या ले रहे हैं और उसकी एक्चुअल लेंथ क्या है। अब देखो लेंथ अपॉन लेंथ का रेशियो है तो there will be no dimension, इसकी कोई भी डायमेंशन नहीं होगी। कई बच्चे एम एम सेंटीमीटर गलती से कराते हैं, क्लियर है। तो याद रखिए there is no dimension, clear है, क्लियर है। तो देयर इज नो डायमेंशन, तो याद रखिए इसकी कोई डायमेंशन नहीं होती है, क्योंकि इसी के हिसाब से हम बताते हैं कि स्केल हमारा क्या है, रिड्यूसिंग स्केल है या हमारा एनलार्जिंग स्केल है, ठीक है। Next question, scale use for two system of unit measurement is. तो बच्चों जो स्केल हम लोग यूज करते हैं टू सिस्टम ऑफ मेजरमेंट के लिए, ये मैंने आपको यूट्यूब में भी पढ़ा रखा है ये टॉपिक, ठीक है ना। चलिए चलिए किस डिस्कशन में चले गए आप लोग, इंडिया इंडिया यूएसए, चलो कोई नहीं, इस, इस मैटर को भी अभी सॉल्व कर देंगे, अभी क्वेश्चन आ जाएगा कोई ना कोई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है बच्चों, ध्यान से सुनिए। चलिए चलिए बच्चों डिस्कशन में अटक मत जाइए, हर चीज के सोल्यूशन को डिस्कस कर दिया जाएगा, कोई ऐसी टेंशन नहीं, ठीक है ना। अभी फटाफट फटाफट चलने तो यहीं अटक जाओगे तो गड़बड़ हो जाएगी। तो अभी क्या बोल रहा है बच्चों आपको, यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आपके scale use for two system of unit measurement, दो सिस्टम ऑफ यूनिट मेजरमेंट में कौन सा स्केल यूज होता है बच्चों, plane scale, diagonal scale, comparative scale या वर्नियर स्केल। बताएं बच्चों, plane scale, diagonal scale, vernier scale, comparative scale, that will be unit measurement, two system unit measurement बच्चों, टू सिस्टम यूनिट मेजरमेंट। जिसने नहीं पढ़ा इस सेशन को पढ़ सकते हो, वो यूट्यूब में भी पढ़ सकते हैं, मैंने स्केल के ऊपर एक अलग से सेशन लिया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है ना, अगर नहीं भी पढ़ा है तो ठीक है। तो that will be your plane, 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 diagonal, diagonal, diagonal. तो प्लेन, डायगोनल, प्लेन, डायगोनल में बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। तो दैट इज हमारा क्या है बच्चों, अगर मैं यहाँ पे आपको एक, अ, फिगर दिखाता हूँ, एक सेकेंड, मैंने यहाँ पे फिगर भी बनाया हुआ था, मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर अभी मिल जाता तो अभी दिखा देता हूँ, नहीं तो फिर बाद में देख लीजिएगा। एक बहुत सिंपल सा सिस्टम है मैंने लिखाया था, रुकिए हैं एक सेकंड दीजिए मुझे, मुझे हम्म एक बार बच्चों वो कर लीजिएगा रिफ्रेश। हम्म देखिए आपके स्क्रीन में शो हो रहा है, नहीं हो रहा, एक सेकेंड। ठीक है, देखिए मैंने आपको बताया था बच्चों, चलो मैं ऐसे ही बता देता हूँ। मैंने आपको बताया था बच्चों there is a plane scale, division, diagonal scale and comparative scale जिसे हम कहते हैं। तो मैं आपको बेसिक तरीके से बताता हूँ। प्लेन स्केल जो होता है वो भी हमारा क्या होता है, डिवाइड इंटू दो सब डिवीजन में होता है, प्राइमरी डिवीजन और वो डिवीजन, जिसमें हमारी यूनिट क्या होती है, या तो हम डेसीमीटर और मीटर में करते हैं, ठीक है ना, या डेसी सेंटीमीटर और मीटर में, मतलब टू कॉन्जिक्यूटिव यूनिट बेस्ड ही होता है हमारा, ठीक है। और जब हम उसकी बात करते हैं हमारा डायगोनल स्केल की, तो यही हमारा डायगोनल स्केल में भी टू कॉन्जिक्यूटिव ही लेते हैं हम लोग, दैट इज मीटर डेसीमीटर। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ हमारा डायगोनल स्केल होता है थ्री, ये समझ लीजिए जैसे हम बात करें मीटर, डेसीमीटर और सेंटीमीटर, इस टाइप से, ठीक है ना, यार्ड, फीट और इंच। तो इसलिए याद रखिएगा डायगोनल स्केल होता है हमारा थ्री बेस्ड और प्लेन स्केल होता है हमारा टू बेस्ड, टू यूनिट बेस्ड, ठीक है ना। तो इसलिए याद रखिएगा scale use for two system unit measurement is plane scale and three system के लिए हमारा that is called diagonal scale. Clear है? ठीक है, चलिए चलिए चलिए, फर्स्ट थोड़ी सॉरी फॉर द डिले, ठीक है, तेजी से चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए, dash surface is formed when a sphere is cut by a plane. Dash surface is formed when a sphere is cut by a plane. जब हम स्फीयर को, किसी स्फीयर को प्लेन से कट करेंगे बच्चे, किसी प्लेन से हम लोग कट करेंगे तो हमारा क्या फिगर हमें दिखाई देगा? एलिप्स दिखाई देगा, पैराबोला, सर्कल या हाइपरबोला? जल्दी बताएँ, एलिप्स, पैराबोला, सर्कल या हाइपरबोला? जल्दी बच्चों, जल्दी फटाफट आंसर करें ताकि फटाफट हम आगे चल पाए। क्या दिखाई देगा हमें? इस स्फीयर कट कर रहे हैं बच्चों, स्फीयर, स्फीयर कट कर रहे हैं।
अरे कोर्स का अभी टाइम नहीं है, कोर्स क्लासेस चल रही हैं, जैसी क्लासेस उसकी पूरी हो जाएंगी कोर्स अपने आप बन जाएगा, कोर्स की टेंशन है। That is called circle, that is called circle. Next पे हम चलते हैं। The minimum number of orthographic view required to represent a solid on a flat surface. तो बच्चों किसी सॉलिड फ्लैट सरफेस को अगर हमें रिप्रेजेंट करना है ऑर्थोग्राफिक व्यू में तो कितने मिनिमम नंबर हमें चाहिए होता है? तो याद रखिए मिनिमम, मिनिमम पूछ रहा है यहाँ पे, ये नहीं पूछ रहा टोटल नंबर ऑफ व्यू कितने चाहिए, इस चीज का ध्यान रखिएगा। वो पूछ रहा है मिनिमम नंबर, तो ऑर्थोग्राफिक के लिए मिनिमम नंबर चाहिए बच्चों टू, ऑर्थोग्राफिक के लिए मिनिमम चाहिए टू, बनाते हम कितने हैं थ्री, बट याद रखिए कम से कम हमें टू व्यू मिनिमम चाहिए, तो आंसर टू रखिएगा इसका, थ्री नहीं, ठीक है। Next I S one five zero two one part two two thousand one standard for, ये बच्चों किसका स्टैंडर्ड है? जनरली आपको याद नहीं होगा बट फिर भी मैं आपको बता दूं कि ये किसका स्टैंडर्ड है। I I S one five zero two one part two two thousand one is a standard for, ये किसका स्टैंडर्ड है बच्चों? याद रखिएगा बी आई एस के according that is a standard for orthographic projection, that is a standard for orthographic projection. किसका स्टैंडर्ड है ये? ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन का स्टैंडर्ड है। डीआरडीओ में भी बच्चे डाल दिया है, डाल दिया है निखिल कुमार जी डाल दिया है। The vertical plane is also called, vertical plane को और क्या कहते हैं बच्चों? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जहां मैं इंपॉर्टेंट लूंगा उसमें पेपर में आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। बताइए वर्टिकल प्लेन को बच्चों और कौन सा प्लेन बोलते हैं? स्ट्रेट प्लेन बोलते हैं, परपेंडिकुलर बोलते हैं, फ्रंटल प्लेन या पोल प्लेन? तो याद रखिए बच्चों वर्टिकल प्लेन को फ्रंटल प्लेन भी बोलते हैं, वर्टिकल प्लेन को फ्रंटल प्लेन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्रंटल प्लेन भी बोलते हैं। बिल्कुल बच्चों एनर्जी डाउन नहीं करना अभी, हम अभी अभी कुछ भी नहीं है अभी, है ना, अभी कम से कम एक घंटा कंटिन्यूस सॉलिड बना के रखना है आपको अपना सीएम, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे। चलो, which of the following is not an enlarging scale बच्चों इनमें से बताइए कौन सा एनलार्जिंग स्केल नहीं है बच्चे, जल्दी बताइए। Two is to one, four is to three, R three is to five and six is to one, कौन सा एनलार्जिंग स्केल नहीं है बच्चों? आसान है बताए, एनलार्जिंग स्केल नहीं है। अब देखो टू इज टू वन में क्या हो रहा है, बड़ा है, थ्री फोर इज टू थ्री क्या हो रहा है, फोर इज टू थ्री क्या हो रहा है, बड़ा है, थ्री इज टू फाइव क्या है और सिक्स इज टू वन। अब आप इसमें खुद ही देखिए किसमें डिनोमिनेटर आपको बड़ा दिखाई दे रहा है, ठीक है ना, तो वो है आपका that is three is to five, three is to five, तो that is called your not an enlarging scale, ये आपका एनलार्जिंग स्केल नहीं है। क्लियर है, समझ में आई बात? Next, while representing the diameter in dimensioning it is represented as, while representing the diameter in dimensioning it is represented as, तो बच्चों अगर डायमीटर को हम शो कर रहे हैं तो इसमें से किस से हम ड्राइंग में शो करेंगे? That will be, that will be किससे शो करेंगे? That is dia. Simple symbol है डाया का, है ना, सिंपल सिंबल है डाया का, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, समझ रहे हैं मैं, क्लियर है?
Next question, the length to height ratio of a closed field arrow head. तो बच्चों क्लोज्ड फील्ड एरो हेड आप बनाते हैं, क्लोज्ड फील्ड एरो हेड आप बनाते हैं तो ये क्लोज फील्ड एरो जो हेड होता है, हेड हेड सिर्फ है, मैंने पीछे का ऐसे बना दिया, आप सिर्फ एरो हेड हेड की बात करें तो वो किस रेशियो में होता है बच्चों? तो लेंथ टू हाइट पूछ रहा है, अभी ये लेंथ है ये हाइट है, तो लेंथ टू हाइट का रेशियो क्या होगा बच्चों? वन इज टू थ्री की थ्री इज टू वन। तो बस इसमें गलती मत करिएगा क्योंकि बहुत कॉमन है, बहुत पुराना क्वेश्चन है, ठीक है। फटाक से आंसर करिए और आगे चलें। That ratio is called is three is to one, three is to one, बिल्कुल सही, three is to one is the correct answer, very सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है बच्चों, the mini drafter serves the purpose of everything except. जो मिनी ड्राफ्टर आपका होता है वो सारे पर्पस सॉल्व करता है एक्सेप्ट क्या छोड़ के, किस चीज को छोड़ के? स्केल्स कर सकता है, सेट स्क्वायर का काम कर सकता है, ठीक है, प्रोटेक्टर का काम कर सकता है, वो प्रोटेक्टर भी होता है ना भाई ड्राफ्टर में, आप देखोगे ये, ये यहाँ पे जो होते हैं एंगल ही होते हैं इसमें, ठीक है ना, प्रोटेक्टर का काम भी कर सकता है, कंपास का काम वो नहीं कर सकता। तो this is the correct answer, this is the correct answer, clear है, कंपास का काम वो नहीं कर सकता, this is the correct answer. Next question बच्चों, next question, which of the following is the lightest pencil. बच्चों इनमें बताइए सबसे लाइटेस्ट पेंसिल कौन सी होगी? लाइटेस्ट मतलब सबसे हल्की, लाइटेस्ट पेंसिल बताइए इनमें से कौन सी होगी बच्चे? इनमें से सबसे लाइटेस्ट पेंसिल आपको बतानी है कि कौन सी होगी। Two B, one B, H B, H. अब लाइटेस्ट का मतलब सॉफ्टेस्ट नहीं होता है, याद रखिएगा, लाइटेस्ट का मतलब सॉफ्टेस्ट नहीं होता है, ये चीज ध्यान रखिएगा। लाइटेस्ट मतलब हल्की, हार्ड होगी लेकिन हल्की होगी, ठीक है ना। तो that will be H pencil, जितना एच, देखो बच्चे two B two B answer करने लगे, सॉफ्टेस्ट नहीं होता है लाइटेस्ट का मतलब, मैं आपको बता दूं दोबारा से, ठीक है ना। लाइटेस्ट मतलब आपका हार्ड होता है लेकिन लाइटेस्ट पूछ रहा है मतलब हल्की चलने में। तो एच पेंसिल जो होती है बच्चों दैट इज, ये देखिए ये आपकी एच बी होती है, ये डार्क और लाइट मिक्स होती है, ठीक है ना। तो ये हमारी एच जो होती है वो इसमें लाइटेस्ट होगी, क्लियर है। तो गलती मत करिएगा, ठीक है, लाइट और हार्ड जो है वो उसको आप कंफ्यूज मत करिएगा, ठीक है ना, समझ में आ रही बात। Next question, to draw a smooth curve of any nature. किसी भी नेचर का बच्चों हमें जो कर्व ड्रॉ करना है, मान लीजिए किसी भी नेचर का हमें कर्व ड्रॉ करना है तो हम उसके लिए क्या यूज करेंगे? तो ऐसे रैंडमली कोई भी कर्व के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, we have a French curve. ऐसे ही जिसमें इरेगुलर डिफरेंट कर्व्स होते हैं, ऐसा एक ज्योमेट्री इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे हम कोई भी कर्व रैंडमली ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो दैट इज कॉल्ड, समझ रहे, दैट इज कॉल्ड हमारा क्या, बिल्कुल सॉफ्ट डार्क होता है ये, बस याद रखो हार्ड लाइट होता है, सॉफ्ट डार्क, इसे याद रखो कि जब हम एच की तरफ बढ़ रहे हैं सीरीज की तरफ तो ये हार्ड है और लाइट है, जब हम इधर की तरफ बढ़ रहे हैं तो ये सॉफ्ट बी की तरफ सॉफ्ट है एंड डार्क है, ठीक है। तो वो पेंसिल के बारे में बताया, that is a French curve. Next question पे आते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following is not use to fix the drawing sheet on the board. इनमें से बच्चों ड्राइंग शीट को फिक्स करने के लिए क्या यूज नहीं होता है? Drawing pin, adhesive tape, clip, thread. तो बच्चों ऑब्वियस ही बात है, ड्राइंग पिन यूज होती है ड्राइंग को शीट को अटैच करने के लिए, एडहेसिव टेप भी यूज होता है, क्लिप्स भी यूज होती हैं, पर थ्रेड यूज नहीं होता है, धागे से थोड़ी ना बांधेंगे, थ्रेड यूज नहीं होता है। तो D is the correct answer. चलिए बच्चों आपका वन फोर्थ पार्ट कंप्लीट हो गया, मतलब 25 क्वेश्चन मैंने बताना, बीच बीच में बताता रहूँगा मैं आपको। तो 25 क्वेश्चन आपके हाफ एन आवर में कंप्लीट हो गए। तो अगले 25 जो है वो और तेजी से कंप्लीट होंगे, क्योंकि शुरुआत में हमने बहुत बात बूत भी करी है इधर उधर। क्लियर है? तो बस आप जो है वो कंटिन्यूटी बनाए रखें और, अ, कसम खा लें कि भाई एंड तक टिके रहेंगे, ठीक है ना। मैं बता रहा हूं अगर आप एंड तक टिके रहेंगे ना, आपको रिवीजन की कोई जरूरत नहीं है। अगर ध्यान से आप एंड तक टिकेंगे, आंसर करते जाएँगे, ध्यान से सुनेंगे, आंसर करते जाएँगे, आपको कोई जरूरत नहीं है रिवीजन की भी। क्लियर है? ये जो बच्चे पीडीएफ वीडीएफ मांग, मांगते रहते हैं ना, कोई जरूरत नहीं है। एक महीने बाद पड़ेगी पीडीएफ की जरूरत, अभी जरूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ इसको फाइनल सेशन मान के पढ़ें। In an isometric sketch of a cube, किसी क्यूब का अगर हम आइसोमेट्रिक स्केच बनाते हैं, उसमें the frontal face appears in its true shape, जो फ्रंटल फेस अपीयर होगा वो उसकी ट्रू शेप होगी। The residing axis are at 45 degree to the horizontal, all faces are equally distorted, only the depth distances must be reduced. बताइए बच्चों, अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया क्वेश्चन, पर ध्यान से सुनेंगे पढ़ेंगे तो अपने आप समझ में आएगा कि क्या कह रहा है। ठीक है, क्या बोल रहा है हमारे आइसोमेट्रिक व्यू में, in an isometric sketch of a cube, कोई क्यूब अगर हम बनाते हैं, हाँ मान लीजिए कोई क्यूब हम बनाते हैं आइसोमेट्रिक के हिसाब तो कैसे बनाएँगे, ऐसे बनाएँगे कोई क्यूब, ऐसे बनाएँगे ना क्यूब कोई इस टाइप से, ऐसे बनेगा हमारा क्यूब कोई आइसोमेट्रिक व्यू में। तो वो यहाँ पे वो कह रहा है कि आपका frontal face appears in its true shape, जो फ्रंटल फेस होगा क्या वो अपनी ट्रू शेप में दिखाई देगा? भाई ट्रू शेप तो क्यूब की ये है सीधा सीधा इस तरह से, ठीक है ना। क्या इसमें दिखाई देगा? नहीं, है ना, ठीक है ना, नहीं। The residing axis are at 45 degree to the horizontal, ये भी नहीं बच्चों, 45 डिग्री तो नहीं होता ना, तो ये भी नहीं है। All faces are equally distorted, बच्चों सभी फेसेस जो हैं वो उसी प्लेन पे जा रहे हैं, तो बच्चे यहाँ पे बी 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 आंसर कर रहे हैं। अच्छा, तो और चौथा है only the depth distances must be reduce, जो डेप्थ डिस्टेंसेस हैं सिर्फ वही जो है हमारी रिड्यूस होंगी। तो बच्चों यहाँ पे सही आंसर क्या होगा बताएँ? C is the correct answer, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ठीक है ना, C is the correct answer, ठीक है ना। जो बी कर रहे हैं वो कैसे कंफ्यूजन में कर रहे हैं। All faces are equally distorted, सभी फेसेस जो है वो एग्जैक्ट फेस जो सामने दिखता है वो नहीं रहेगा किसी में भी, सभी डिस्टॉर्टेड रहेंगे एंगल पे। क्लियर है, जो भी इसमें तीनों व्यू नजर आते हैं।
तीनों साइड्स नजर आती हैं, ठीक है, तीनों फेज जो नजर आते हैं, ठीक है, तो that is the correct. Next question, which set of lead grades has a grade out of sequence. बताओ इनमें से कौन सा सीक्वेंस में नहीं है बच्चों। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कंफ्यूज करने के लिए बस। अब देखो सीधे सीधा कौन सा सीक्वेंस में नहीं है बताना है, तो जो है सीक्वेंस में वो पहचानो पहले। देखो नाइन एच सबसे उधर वाला है, उसके बाद एच बी है, फिर बी है, फिर टू बी है, तो ये सही सीक्वेंस में है। सिक्स बी है, बी है, एच है, फोर एच है, क्या ये सही सीक्वेंस है? भाई बढ़ता हुआ घटता हुआ जो भी हो उससे मतलब नहीं है, सीक्वेंस सही है भाई। सिक्स बी है सबसे पहले, सिक्स बी, फिर उसके बाद बी की तरफ आया, फिर एच की तरफ आया, फिर फोर एच की तरफ चलता, ये भी सही सीक्वेंस, सही सीक्वेंस है। सेवन बी, सेवन बी के बाद एच आ गया, फिर एफ आ गया और फिर थ्री एच आ गया, ये गलत है ना भाई। एफ और एच, एच एच एक साइड होगा और बी भी एक साइड होगा ना, तो ऐसा तो नहीं हो सकता, तो ये जो है हमारा गलत सीक्वेंस है। और H H B B three B बिल्कुल सही सीक्वेंस है, तो B is the correct answer, B is the correct answer. देखो कुछ बच्चे यहाँ ए और डी भी आंसर कर रहे थे, B is the correct answer. समझ में आ गई बच्चों बात? Very good. Next question, the standard size of the title block. बच्चों बता दो, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, टाइटल ब्लॉक का स्टैंडर्ड साइज क्या होता है? प्लीज बच्चों अभी पेपर के लिए बेस्ट है कि आप मेरे साथ ये टॉप हंड्रेड सेशन करें। कल हम टॉप हंड्रेड टेक्निकल करेंगे बच्चों, कल हम टॉप हंड्रेड टेक्निकल करेंगे, ठीक है ना। तो कल भी सब डेढ़ बजे प्रॉपर आए और टेक्निकल Mechanical का टेक्निकल करके चलेंगे, ठीक है। चलिए चलिए फटाफट। The standard size of the title block is, title block का स्टैंडर्ड साइज क्या होता है बच्चों? एक सौ पिचासी, इतना तो याद रखो, इंटू सिक्सटी फाइव एम एम। अगर वन एट्टी फाइव भी याद रहेगा तो आंसर तो मिल ही जाएगा। One eighty five into sixty five M M, जिसमें वन एट्टी फाइव ऐसे होता है और सिक्सटी फाइव ऐसे होता है ऊपर, ठीक है। The smallest drawing sheet is designated as, तो बच्चों सबको पता है ड्राइंग शीट का साइज, उसमें सबसे स्मॉल साइज हमारा क्या होगा, है ना। ये इसमें भी किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए और ना ही होगा कि ड्राइंग शीट का सबसे स्मॉलेस्ट साइज जो है वो हमारा क्या होता है। We all know that, that is A zero, A one, A two, A three, A four. तो सबसे हमारा स्मॉलेस्ट क्या जाएगा इसके हिसाब से, ये जो सीरीज है, वैसे ए फाइव भी चला जाता है लेकिन ये जो सीरीज है उसके हिसाब से ए फोर, कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। Which type of line is thin and light, इनमें से कौन सी लाइन बच्चों थिन और लाइट होती है, बताइए इनमें से कौन सी लाइन थिन और लाइट होती है। अब देखो थिन और लाइट से मतलब है, इसको आप ऐसे भी गेसिंग कर सकते हैं कि आप चाहते हैं कोई ऐसी लाइन जो कम से कम दिखे, मतलब आपको ज्यादा नजर ना आए। तो जब हम चाहते हैं कि कोई लाइन ज्यादा नजर ना आए तो मतलब क्या है वो थिन एंड लाइट। तो ऐसी कौन सी लाइन है भाई? विजिबल लाइन को आप दिखाना चाहते हो, सेंटर लाइन को भी आप दिखाना चाहते हो, लेकिन क्या कंस्ट्रक्शन लाइन को आप दिखाना चाहते हो? नहीं ना बच्चे। देखो सेंटर कर रहे हैं, सेंटर लाइन बच्चे थिन और थिक क्यों, थिन और लाइट क्यों लेंगे हम? कंस्ट्रक्शन लाइन बच्चों जिसको आप नहीं दिखाना चाहते, आपने ऐसे ड्रॉ किया कंस्ट्रक्शन लाइन, आपने बीच में ऑब्जेक्ट बना रखी है तो आप ऑब्जेक्ट दिखाना चाहोगे ना, कंस्ट्रक्शन लाइन जो आप जिसका व्यू लेके आप बना रहे हैं वो थोड़ी ना दिखाना चाहोगे।
ये लाइट रखना चाहोगे, that is a construction line बच्चों, ठीक है। सेंटर लाइन जो आंसर कर रहे हैं, बहुत बच्चों ने सेंटर लाइन आंसर किया है यार, ऐसा क्यों, ठीक है ना, that is a construction line is the correct answer. Next question बच्चों, which of the following purpose is not served by a divider. और ये बच्चों मैंने बैक टू बैक सेशन रखे हुए हैं, आप लोग याद रखिएगा, बैक टू बैक है। आज आपका टॉप हंड्रेड ईडी, कल आपका टॉप हंड्रेड टेक्निकल, और परसों आपका लास्ट, मेरी तरफ से तो ओवर हो जाएगा, लेकिन परसों आपका लास्ट जो होगा वो बच्चों के रिक्वेस्ट पे स्पेशल वेल्डिंग का सेशन रखा हुआ है। ज्यादा नहीं, फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे वेल्डिंग के, पूरा कंप्लीट वेल्डिंग हो जाएगा आप अगर वो सारे एमसीक्यू कर दोगे, ठीक है, वो सर करवाएँगे, ठीक है, क्लियर है। तो ये सारे इस तरह से ही रहेंगे। चलिए next question, which of the following purpose is not served by a divider. तो डिवाइडर से बच्चों इनमें से कौन सा पर्पस सॉल्व नहीं होता है डिवाइडर से, ठीक है। तो पहला है डिवाइड लाइंस और curves into a number of equal part, बिल्कुल ये तो डिवाइडर का सबसे पहला काम है, ठीक है ना। डिवाइडर समझते हैं ना, जिसमें दोनों साइड नीडल होती है, इसको डिवाइडर बोलते हैं ना, ऐसा जिसके दोनों साइड जो है वो नीडल होती है, that is called divider. तो ये इक्वल लाइंस में डिवाइड करने का काम आता है। Transfer measurements from one part of the drawing to other, एक तरफ से मेजरमेंट लिया उसको दूसरी तरफ ले गए, उसके भी काम आता है, बिल्कुल सही है। ये दोनों काम आपने भी किए होंगे बचपन में। Make full size, reduce size और एनलार्ज साइज ड्राइंग, क्या ऐसा हो सकता है कि हम उसका छोटा साइज बड़ा साइज सब बना सके ड्राइंग का? तो लास्ट है set of a series of equal distances on the drawing, drawing में हम इक्वल डिस्टेंसेस में बांट पाए, तो बच्चों बिल्कुल सही है। जो नहीं है इसका पर्पस वो यही है कि हम इसकी फुल साइज रिड्यूस साइज ऐसी ड्राइंग हम नहीं बना सकते इससे, डिवाइडर का काम ये नहीं है, डिवाइडर का काम ये नहीं है। तो बहुत आसानी से आंसर यहाँ पे मिल जाता है। प्लीज बच्चों मेरी रिक्वेस्ट है, फिर से कह रहा हूँ, सब लोग आंसर करें। आंसर करने का आपको पता नहीं है, पार्टिसिपेशन इतनी बड़ी चीज है ना, इसीलिए हमारे यहाँ विनर से ज्यादा जरूरी पहले पार्टिसिपेशन बोला जाता है कि पार्टिसिपेशन, वहीं से कल्चर भी चला है कि पार्टिसिपेंट को सर्टिफिकेट दो। पार्टिसिपेशन बहुत जरूरी है। अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, आंसर देते हैं, आपको नहीं पता आपकी मेमोरी में चीजें कैसे याद होती जा रही हैं। क्लियर है? अगला है बच्चों, in isometric drawing, in isometric drawing two axes are perpendicular, true measurements can be made only along और parallel to the isometric axis, all faces are unequally distorted या नन ऑफ द अबव। बताएँ बच्चों, अच्छा क्वेश्चन है, बताएँ करेक्ट आंसर क्या होगा। आइसोमेट्रिक ड्राइंग में क्या हो रहा है बच्चों? आइसोमेट्रिक ड्राइंग में क्या ऑल फेसेस अनइक्वली? नहीं बच्चे, इक्वली है ना, इक्वली डिस्टॉर्टेड होते हैं, तो ये आंसर जो है वो नहीं होगा, ठीक है, अनइक्वली बोल रहा है। दूसरा है true measurements can be made only along और parallel to the isometric axis, बिल्कुल सही है। जो आइसोमेट्रिक एक्सिस आप खींचते हो तीस तीस डिग्री पे, ये उसके अलोंग और पैरेलल होता है पूरी बॉडी ड्रॉ, तो बिल्कुल सही है। तो B is the correct answer बच्चों, B is the correct answer, ठीक है ना। बी क्या रहेगा? करेक्ट आपका रहेगा, बिल्कुल सही है।
क्लियर है? चलिए चलिए next question. The straight lines which are drawn from various points on the contour of an object to meet a plane are called as. The straight lines बच्चों, the straight lines which are drawn from various points on the contour of an object to meet a plane is called as. बताएं बच्चों, वो हमारी स्ट्रेट लाइन क्या कहलाएगी जो छोटे-छोटे पॉइंट को मिला के, ठीक है ना, हम मतलब छोटे-छोटे मींस कहने का मतलब है कि एक व्यू को मिला के, the straight line which are drawn from various points on the contour of an object to meet a plane are called, उसको हम क्या बोलेंगे, that is a projectors, that is called projectors या प्रोजेक्टिंग लाइन जिसे बोल सकते हैं, दैट इज कॉल्ड प्रोजेक्टर्स या प्रोजेक्टिंग लाइन। क्लियर है? दैट इज कॉल्ड प्रोजेक्टर्स या प्रोजेक्टिंग लाइंस। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, when the projectors are parallel to each other, when the projectors are parallel to each other and also perpendicular to the plane, the projection is called. अब देखो बच्चों ध्यान सुना, जब प्रोजेक्टर जो है वो आपस में पैरेलल हो और प्लेन के परपेंडिकुलर हो, अभी बताया था मैंने स्टार्टिंग में ही, पैरेलल टू दी, आपस में पैरेलल हो और प्लेन के प्रोजेक्टर प्लेन के परपेंडिकुलर हो, ऐसा प्रोजेक्शन हमारा क्या कहलाता है बच्चों, ऐसा प्रोजेक्शन हमारा क्या कहलाता है, this is called orthographic projection, this is called orthographic projection. Clear है? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, आने के पूरे पूरे चांस हैं। That is called orthographic projection. ठीक है, तो क्या रहेगा correct answer, D is the correct answer. Clear है? Next question, in the oblique projection an object is represented by how many views. किसी ऑब्लिक प्रोजेक्शन में बच्चों याद रखिए आइसोमेट्रिक है ना, जो हम ये बनाते हैं पिक्टोरियल व्यू, पिक्टोरियल व्यू में बच्चों आपका ऑब्लिक प्रोजेक्शन आता है। पिक्टोरियल व्यू हमारा होता है ना, दो टाइप के व्यू हम प्रोजेक्शन हम लोग देखते हैं, पहले ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन और पिक्टोरियल प्रोजेक्शन। पिक्टोरियल प्रोजेक्शन के अंदर ही आपका ऑब्लिक प्रोजेक्शन भी आता है। तो ये ऑब्लिक प्रोजेक्शन में पूछ रहा है कि oblique projection of an object is represented by how many views, कितने व्यूज हमारे ऑब्लिक प्रोजेक्शन में हमें मिलते हैं। ठीक है, तो बच्चों ऑब्लिक प्रोजेक्शन आप देखो यहाँ वो क्वेश्चन भी क्लियर होता है। ऑब्लिक प्रोजेक्शन भी आपका बनता है बच्चों, जहां पे ऑब्लिक प्रोजेक्शन की खास बात क्या होती है कि एक साइड जो होती है वो पैरेलल टू हॉरिजॉन्टल होती है, पैरेलल टू हॉरिजॉन्टल होती है, और एक साइड जो होती है वो एंगल पे होती है। इस टाइप से जो बनते हैं वो हमारे ऑब्लिक प्रोजेक्शंस कहलाते हैं, इस टाइप से। तो यहाँ पे हमें कितने व्यू में ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं हम, सिंगल व्यू में बच्चों, सिंगल व्यू में, ओनली इन वन व्यू, एक व्यू मिलता है उसी में सारे हमें साइड दिखते हैं, that is a one view. अब देखो बच्चे यहाँ भी थ्री कर देते हैं आंसर, वही मैं कह रहा हूँ ना कि वो व्यू मिलना और अलग-अलग फेजेस दिखना दोनों में अंतर है, ठीक है ना, दोनों में अंतर है, उस चीज का ही आपको ध्यान रखना है। ठीक है, कि we got only in one view, हमें मिलता है सिर्फ एक सिंगल व्यू में।
ठीक है ना। तो इस चीज का ध्यान रखना है कि हमें वन व्यू में मिल रहा है, थ्री व्यू में नहीं। हम्म, नहीं बच्चे अभी तो कोई बैच नहीं है C G P D T M का, ठीक है ना, सी इतने बड़ा कोई ऐसा बैच नहीं है अभी हमारा, ठीक है। जेवियर जी आप जो कह रहे हैं वो ऑलरेडी हमारी क्लासेस ऐप में है बच्चे, आप डिटेल में देख सकते हैं सारी क्लासेस, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, the object we see in our surrounding usually without drawing came under which projection. अब देखो बच्चों, जो हम अपनी सराउंडिंग में देखते हैं, ठीक है ना, जो हम अपनी क्या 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 सर जी आपका फीस महंगा क्यों होती, प्लीज टीचर होने के नए नए प्लीज, क्या बोल जी, समझा नहीं बेटा मैं क्या बोलना चाह रहा है। चलिए खैर इधर उधर की बातें अभी नहीं कर सकते बच्चे हम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। क्वेश्चन क्या रहा है बच्चों, द ऑब्जेक्ट वी सी, जो हम अपने सराउंडिंग में इन जनरल ऑब्जेक्ट को देखते हैं वो व्यू हमारा कैसा व्यू कहलाता है जब हम इन जनरल देख रहे हैं, ठीक है ना। तो वो क्यों, तो बच्चों याद रखिए जनरल क्या होता है, जनरल होता है जैसे कि मान लीजिए कल भी मैंने पढ़ाया था बच्चों को कि जैसे मान लीजिए कोई घर है, ठीक है ना, ये घर आप देख रहे हैं, ये घर की छत है, ठीक है, आप व-, यहाँ पे वरांडा देख रहे हैं, जो भी है, पिलर देख रहे हैं कोई, फिर ऊपर का प्रोजेक्शन देख रहे हैं, तो ये पूरा व्यू आपको एक साइड में कुछ कुछ दिख रहा होगा, कुछ कुछ हिडन होगा। तो जब आप ये पूरा का पूरा एक साथ देखते हैं बच्चों किसी एक पॉइंट से, ठीक है ना, ऐसे ही तो है, तो that is called your perspective view, इसको बोलते हैं पर्सपेक्टिव। तो जो हम अपनी सराउंडिंग में हमारे आसपास हम देखते हैं that is called perspective view, that is called perspective projection. Clear है? अच्छा, कह रहे हैं सर आपका फीस महंगा क्यों होती है, प्लीज रिप्लाई। क्योंकि आप कूपन कोड नहीं लगाते बच्चे, हमारी फीस कहीं महंगी नहीं है, ये कहने की बात है। तुम किससे कंपेयर कर रहे हो हमारी फीस को, मेरे समझ नहीं आ रहा। या तो आप बहुत ही घटिया कहीं से कंपेयर कर रहे हो जहां शायद आपको पाँच सौ रुपये में भी पढ़ने को मिल जा रही है पूरी पूरी Mechanical इंजीनियरिंग, या तो आप वहां से कंपेयर कर रहे हो, नहीं तो आप जहां भी कंपेयर कर रहे हो गलत कंपेयर कर रहे हो, बिकॉज आप M I E coupon code लगाएं, ठीक है ना, तो हमारी फीस जो है वो जो भी छः पाँच हज़ार वाले बैच है वो सब तीन चार हज़ार में आ जाता है। इससे ऊपर पूरा Mechanical का बैच मैक्सिमम बच्चे यहाँ तीन चार हज़ार रुपये में ले ले रहे हैं कंप्लीट Mechanical. अब इससे ज़्यादा क्या ही सस्ता है, ठीक है ना, ये तो बस आपने दिमाग में बना दिया है महंगा है। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। तो इस हमसे, हमसे बेहतर तो हमें पता नहीं, लेकिन हमसे अच्छी अच्छी फीस वाले आप देख सकते हैं, ऑनलाइन में जाएं। इन ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन एसएससी की फीस हमारे यहाँ three thousand thirty five hundred में एसएससी मिल जाता है, लेकिन आप ऐसे भी स्टूडेंट देख सकते हैं जहाँ thirty five thousand forty thousand में आप एसएससी की कोचिंग करिए, ठीक है।
और चार पांच सिलेक्शन लीजिए। In orthographic projection each projection view represents how many dimensions of an object. किसी ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में each projection view represent how many dimension. अब देखो, अब यहाँ पे क्वेश्चन को समझिएगा बच्चों, गलती मत करेगा। वो कह रहा है कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में जो भी हम ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन बना रहे हैं कि ये फ्रंट व्यू है, ये साइड व्यू है, ठीक है ना, जो भी बना रहे हैं उसमें हमें एक प्रोजेक्शन के अंदर बच्चों, एक व्यू के अंदर कितनी डायमेंशन मिलती है, तो एक व्यू के अंदर दो डायमेंशन मिलती है, लेंथ विड्थ हाइट इस टाइप से। तो याद रखिएगा देयर इज टू डायमेंशन, है ना। हमेशा भाई एक प्लेन पे जो बन रहा है उसकी हमेशा दो ही डायमेंशन दिखेगी, ठीक है ना, दो डायमेंशन दिखेगी। क्लियर है, समझ आ रही बात? There is two dimension. Next question, to represent the object on paper, to represent the object on paper by orthographic projection the horizontal plane HP should be placed in which way. ध्यान से सुनिएगा बच्चों, क्वेश्चन को क्या है, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। क्या बोल रहा है, to represent the object on paper, किसी ऑब्जेक्ट को हम पेपर पर रिप्रेजेंट करें by orthographic projection, the horizontal plane, horizontal plane is turned in. तो बच्चों आप सबको पता है हमने कैसा समझाया था आपको ऑर्थोग्राफिक व्यू, इस टाइप से बताया था ना कि ये हमारा व्यू है। तो अगर हम यहाँ पे देखें सिंपल, तो अगर मैं यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखता हूँ तो आपको पता है यहाँ मुझे फ्रंट व्यू मिलता है और यहाँ मुझे टॉप व्यू मिलता है। लेकिन फ्रंट व्यू और टॉप व्यू को ये देखिए, ये रेफरेंस लाइन होती है बच्चों, रेफरेंस लाइन। इस रेफरेंस लाइन को अगर हम ड्रॉ करें तो ये मेरा सामने मिला मुझे फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू, और इसको जब मैं क्लॉकवाइज 90 डिग्री रोटेट करूंगा, 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करूंगा तो मुझे नीचे दिखाई देगा इसका टॉप व्यू, ठीक है। This is called first angle projection जो मैं बना रहा हूं। तो यहां पे बच्चों HP is turn in clockwise direction up to 90 degree, बिल्कुल सही है, समझ गए, समझ गए क्या बताना चाह रहा हूं, यही पूछना है, वो पूछ रहा था वो कि एचपी जो है आपका वो कहां जाएगा, ठीक है। तो एचपी जो है आपका वो 90 डिग्री टर्न होगा, बस यही आंसर है। क्लियर है, व्यू को दिखाने के लिए। इसीलिए जब हम यही चीज दूसरों में लगाते हैं, क्लियर है। Next, in orthographic projection an object is represented by two और three views on different planes. देखिए बच्चों, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में एक ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं हम दो और तीन व्यू से on different planes, which gives view from different angles from different direction, are mutually perpendicular projection planes, are parallel along one direction but different cross section, are obtained by taking prints from two or three sides of an object. बताओ बच्चों, पूछने का तरीका बदल गया, क्वेश्चन बार बार उसी तरह। अब यही है आपके, अगर हम अभी रिसेंट पेपर की बात करें जैसे एनएचपीसी है, उसमें सिलेबस में सिर्फ ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन दिया है, ऑर्थोग्राफिक आइसोमेट्रिक, सिर्फ ऑर्थोग्राफिक आइसोमेट्रिक, और कुछ व्यू भी दिए हैं, सॉलिड सरफेस का व्यू, सिलेंडर का व्यू ऑर्थोग्राफी में कैसे देखा, वो सब भी क्वेश्चन मेरे पास है। जो आपके सिलेबस में वो तो पूरा है आज की डेट में कवर, ठीक है ना। तो ऐसे में बच्चों हमसे पूछता है ठीक है ना। ऐसे में हमसे पूछता है यहाँ पे क्वेश्चन कि अगर हम यहाँ पे इन ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन अगर हम लेते हैं, ठीक है ना, अपना व्यू, तो बताएं यहाँ पे आपको एक पेपर में object is represented by two और three views on different planes which gives more different angles from different directions देगा, या परपेंडिकुलर प्रोजेक्शंस देगा प्लेन्स की, या पैरेलल देगा one direction but at different cross section, या obtained by taking prints from two और थ्री साइड। जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा। सिंपल है क्वेश्चन, कोई मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा समझने वाली बात है कि कहना क्या चाह रहा है। बताएं बच्चों, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर बिल्कुल सही, that is mutually perpendicular to projection plane. जो परपेंडिकुलर प्रोजेक्शन प्लेन है हमारे, वही भाई एक वीपी और एक एचपी और है ही क्या, वीपी और एचपी और है ही क्या, जो हमें व्यू मिलेंगे वो किससे मिलेंगे, वीपी और एचपी से ही तो मिल रहे हैं हमारे सारे व्यू, ठीक है ना, वही तो वो कह रहा है, ठीक है ना, वही वो कह रहा है बच्चों। देखो सिंपल, जिसको नहीं समझ में आया क्वेश्चन समझा रहा हूँ, वो कह रहा है कि जब हम ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में हम व्यू देखते हैं तो वो हमें किस तरह के प्लेन से मिलते हैं, हमें डिफरेंट एंगल के तीन व्यू मिलते हैं, या जैसे प्रिंट आउट निकाले हो तीन साइड से वो मिलते हैं, या तो बच्चों आपको जो दो प्लेन हैं बस वही मिलते हैं, उसी को हम क्या करते हैं, जो परपेंडिकुलर प्लेन से। देखो बताया तो मैं कौन कौन से प्लेन होते हैं, एक बार किसी को अगर ना पता हो। देखिए सामने वाला ये है बच्चों हमारा प्रोजेक्शन प्लेन, ठीक है, जिसको हम वीपी बोलते हैं, फ्रंटल प्लेन भी बोलते हैं इसे वीपी। ये है हमारा एचपी। ये साइड वाले होते हैं बच्चों, that is called profile plane. ये होते हैं हमारे प्रोफाइल प्लेन जिसमें हमें साइड व्यू मिलते हैं, ठीक है ना, बस यही प्लेन होते हैं आपके तीनों। देखो एक दूसरे के क्या है, परपेंडिकुलर्स हैं। क्लियर है। Next question, the hidden parts inside और back side of the object while represented in orthographic projection are represented by which line. बहुत आसान बच्चों, वो कह रहा है कोई भी हिडन पार्ट्स अगर हमें कोई इनसाइड है बॉडी के या बैक साइड है, उसे अगर हमें रिप्रेजेंट करने हैं तो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में किस लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, क्या कंटिन्यूअस थिक लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, क्या कंटिन्यूअस थिन लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, लॉन्ग ब्रेक लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, या डैश थिन लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। बता दें आंसर फटाफट, किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डैश थिन लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। सिंपल है ये बात भी समझनी, ठीक है ना, that is represented by dash thin line. Simple है, सबको पता है, कोई भी हिडन चीज है उसको हम ऐसे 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 डैश लाइन, ऐसे डैश लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं।
What is additional third view on orthographic projection in general for simple objects? बच्चों सिंपल ऑब्जेक्ट्स के लिए थर्ड व्यू हमारा कौन सा होता है भाई? फ्रंट और टॉप तो होता है, फ्रंट और टॉप तो होता है, थर्ड व्यू कौन सा होता है? व्यू एट 45 डिग्री या साइड व्यू? तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों, थर्ड व्यू हमारा कौन सा होगा? जो प्रोफाइल प्लेन पे बनता है, that is our, that is our side view, that is our side view. ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। याद रखिए बच्चों, मैं एक चीज और बताया तो प्लेन्स के बारे में जब यहाँ पे बात आई गई है तो तीन तरह के प्लेन याद रखिए। एक तो वीपीएचपी मैंने बता दिया, तीसरा मैंने साइड व्यू बताया। साइड व्यू हमेशा किस पे मिलता है? प्रोफाइल प्लेन पे, प्रोफाइल प्लेन पे। लेकिन एक याद रखिए, आपसे पूछ सकता है पेपर में, what is auxiliary plane, इसका जिक्र बहुत जगह होता है ऑक्सिलरी प्लेन का। तो याद रखिए वीपीएचपी जो है वो परपेंडिकुलर प्लेन से बच्चों, ये हमारे वीपीएचपी जो है वो हमारे परपेंडिकुलर या प्रिंसिपल प्लेन्स हम बोलते हैं, परपेंडिकुलर प्लेन्स बोलो या प्रिंसिपल प्लेन्स। इसके अलावा कोई भी एंगल में हमारे, any angle other than this, any angle में कोई भी प्लेन होगा वो हमारे ऑक्सिलरी प्लेन कहलाएगा। तो इसीलिए इस ऑक्सिलरी प्लेन पे ल-, पड़ने वाला व्यू भी ऑक्सिलरी व्यू कहलाता है। समझ आ रही बात? क्लियर है? ठीक है ना। चलिए next question, the front view of an object is shown on which plane? The front view of an object, बच्चों ऑब्वियस सी बात है, फ्रंट व्यू आपको ऑब्जेक्ट का किस प्लेन पे दिखाई देता है? तो ये तो बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन हो गया, बट पेपर में आया हुआ है क्वेश्चन। इनमें से मैक्सिमम क्वेश्चन बच्चों पेपर में आए हुए हैं सब। That is called your vertical plane, that is called your vertical plane. Vertical plane पे दिख रहा है ना फ्रंट व्यू आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लियर है? चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, next question, the top view of an object is shown on which plane? Top view कहां दिखाई देगा? वो हमने ले चुके थे एचपी पे, फटाफट आगे चलते हैं। The side view of an object किस पे दिखाई देगा बच्चों? मैंने क्या बताया था, साइड व्यू प्रोफाइल प्लेन पे। हर क्वेश्चन लिए हुए मैंने जो कहीं से कहीं सिंपल से सिंपल भी आ रखे हैं सब यहाँ पे हैं, ठीक है, क्योंकि अब रिस्क नहीं ले सकते ना। The second quadrant is in which position? The second quadrant बच्चों किस, सब इजी क्वेश्चन भी सब लिए हुए बच्चों, क्योंकि ये भी कभी ना कभी कोई पूछे गए हैं, लेकिन प्रोजेक्शन पे ज्यादा जोर दिया है क्योंकि प्रोजेक्शन से ही आपको क्वेश्चन आने हैं, ठीक है ना। तो इसलिए प्रोजेक्शन के सारे इजी से इजी आप फटाफट आंसर देते जाएं बस, यहाँ से स्पीड भी बढ़ेगी हमारी, हो सकता है डेढ़ घंटे में सेशन खत्म हो जाए तो और ही अच्छा, कम टाइम में लगे पूरा हो जाए, ठीक है। अब देखो इतने क्वेश्चन के बाद भी अगर नहीं आया पेपर में क्वेश्चन इनमें से तो फिर क्या ही कह सकते हैं फिर, और क्या। ठीक है, सेकंड क्वाड्रेंट बच्चों तो सबको पता है बच्चों, सेकंड क्वाड्रेंट वीपीएचपी में क्या होता है, सिंपल याद रखो, हमारा फर्स्ट एंगल या फर्स्ट क्वाड्रेंट जो होगा हमारा वो ये वाला कहलाता है, जिसको हम बोलते हैं अबव एचपी। मैं पूरा लिखा दे रहा हूं, अबव एचपी और front, in front of, front of VP, VP के आगे मतलब फ्रंट ऑफ वीपी, ठीक है। सेकंड क्वाड्रेंट की जब हम बात करेंगे तो वो होगा हमारा क्या, सेकंड क्वाड्रेंट मतलब यहां, तो ये हो जाएगा बिहाइंड वीपी, और अबव एचपी हो जाएगा, है ना। आप पहले एचपी लिख लो, above HP behind VP. Third की अगर हम बात करेंगे तो थर्ड में क्या हो जाएगा बच्चों, ये behind HP, behind sorry behind VP, behind VP है लेकिन बिलो एचपी है, बिलो एचपी है, ठीक है। और फोर्थ क्वाड्रेंट क्या हो जाएगा हमारा, फोर्थ क्वाड्रेंट बोले तो यहाँ पे भी क्या है, बिलो एचपी है और फ्रंट ऑफ वीपी है, फ्रंट ऑफ वीपी है, सिंपल। तो अब यहाँ पे आपको उधर सेकंड क्वाड्रेंट बच्चों, सेकंड क्वाड्रेंट आपको दिख रहा है साफ सामने, बिहाइंड वीपी अबव एचपी, तो above HP behind VP, that is the correct answer, that is the correct answer, ठीक है ना, क्लियर है, समझ में आ गई बात, very good very good, B is the correct answer. Next question बच्चों, थर्ड क्वाड्रेंट इज इन, अब ये बता दोगे सारे, मैंने सब लिखवा दिया आपको, अब सारे बता दोगे, फटाफट आंसर कर दो। थर्ड क्वाड्रेंट कहाँ जाएगा बच्चों, थर्ड क्वाड्रेंट बिलो एचपी और बिहाइंड वीपी, तो बिलो एचपी बिहाइंड वीपी, ठीक है ना। नेक्स्ट फोर्थ क्वाड्रेंट कहाँ जाएगा फिर, fourth quadrant that is front of VP below HP, below HP front of VP, ठीक है ना, क्लियर हो गया। चलिए वेरी गुड। फर्स्ट क्वाड्रेंट हमने पहले बताया, फर्स्ट क्वाड्रेंट दैट इज कहाँ पे, front of VP and above HP, above HP front of VP. चलो चलो, the line formed by intersection of principal plane बच्चों, very important question, very important question, आने के पूरे चांस है इस क्वेश्चन के भी, आने के पूरे चांस है बच्चों। फटाफट फटाफट आंसर करो और तेजी होनी चाहिए आंसर में, जब इजी क्वेश्चन आए तो फटाफट फटाफट आंसर करो। क्लियर है? खाना वाना तो खा के बैठे हो ना तुम लोग, फिर एनर्जी क्यों नहीं दिखा रहे हो? The line formed by intersection of principal plane is called. बच्चों अब टेंशन मुक्त रहो आप, ठीक है ना। मैंने यूट्यूब में इतना कंटेंट डाला हुआ है, ऐप में भी इतने लेक्चर ले लिए है ना मैंने, हर तरह के। मैंने बोला ना फुल कोर्स में पंद्रह दिन के लेक्चर है, पंद्रह दिन में Mechanical कैसे खत्म करें, चार, दो महीने में Mechanical कैसे खत्म करें और छह महीने में Mechanical कैसे खत्म करें, सब तरह के सेशन ले लिए। अब इतना पढ़ाने के बाद अब छुटर पुटर तो चलता रहेगा कि ऑटोमोबाइल पढ़ा दो, ये पढ़ा दो, वाइब्रेशन पढ़ा दो, वो चलता रहेगा, लेकिन इतना कंटेंट ले लिया। अब ये समझ लीजिए मेरा फोकस सारा यही है, जैसे एग्जाम आपका नजदीक आएगा उसके दस पंद्रह दिन पहले ऐसे डेडिकेटेड सेशन कराने, यही कराऊंगा मैं अब सबसे ज्यादा, ठीक है ना। तो बस अब आप फुल फ्लैश में पढ़िए और मेरे साथ यही सब सेशन करिए। हाँ खा के बैठे हैं ना खाना, लेकिन मेरी किस्मत खराब है बच्चे, मेरा खाना बस जैसे ही आया और आपका सेशन शुरू हो गया, तो अभी मैं तो तभी खाऊंगा अब जब निपटने के बाद। क्लियर है? The line formed by intersection of principal plane is called. तो लाइन फॉर्म्ड बाय इंटरसेक्शन, तो बच्चों इंटरसेक्शन मैंने क्या बोला, ये वीपीएचपी को हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल प्लेन बोलते हैं। अब प्रिंसिपल प्लेन के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन पे कौन सा लाइन है बच्चों, दैट इज कॉल्ड, क्या बताया था आपको, reference line, that is called your reference line. बच्चे इसको ओरिजिन लाइन कर देते हैं आंसर या कुछ भी अपने मर्जी से, तो वो ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। क्लियर है, समझ आ गई बात?
क्लियर है? हाँ, दो दिन वाला भी ले आए हैं, दो दिन वाला क्या एक दिन वाला Mechanical भी ले आऊंगा अब मैं, कि एक दिन में पूरी Mechanical कैसे करें, हर टाइप का ले आऊंगा बच्चों लेक्चर, टेंशन ना लें। पर वही है, हर चीज का फायदा वो नहीं उठा पाएगा जो पहली बार पढ़ रहा है, हर चीज का फायदा वो उठा पाएगा जो ऑलरेडी पढ़ते हुए आ रहा है। ये चीज भी हमेशा ध्यान रखो, ये बिल्कुल गलत सोच है कि कोई सोचे कि मैं एक दिन वाले में पूरी Mechanical ले आऊंगा, और लाऊंगा मैं जल्दी, एक दिन में पूरी Mechanical कैसे निपटाएं, टेंशन ना लो। लेकिन फायदा भी वही उठाएगा, ऐसे लाऊंगा कि जो पढ़ा हुआ है बस वही, ठीक है। चलिए, the vertical plane is also called, vertical plane तो ले लिया था हमने क्वेश्चन, फ्रंटल प्लेन है ना। द नेगेटिव हॉरिजॉन्टल, एक आधा रिपीट हो गया बच्चों क्वेश्चन ना गलती से। The negative horizontal plane and positive, uh, horizontal makes dash angle with each other. Simple है बच्चों, जो आपका नेगेटिव, अब देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, अब आपको पता है देखो वीपी एचपी, ये क्वेश्चन भी आएगा, ये भी वैरायटी मैंने ले रखी है, वीपी है एचपी है, देखो इसको हम पॉजिटिव एचपी बोल रहे हैं, इसको पॉजिटिव वीपी बोल रहे हैं, इसको नेगेटिव एचपी बोल रहे हैं, इसको नेगेटिव वीपी बोल रहे हैं, ठीक है ना। अब आप मुझे बताओ कि क्या बोल रहा है, the negative HP, the negative HP and the positive horizontal, positive horizontal, negative HP और पॉजिटिव हॉरिजॉन्टल, अच्छा ये दोनों नेगेटिव एचपी और पॉजिटिव एचपी दोनों मिलके क्या एंगल बनाएंगे बच्चों बताओ। बहुत बच्चे इसका भी आंसर गलत कर देते हैं, दैट एंगल इज 180 डिग्री बच्चों। कितना सही क्वेश्चन है देखो, कंफ्यूज हो जाए बच्चा, ठीक है ना, और जबकि सिंपल सी चीज पूछी है 180 डिग्री बी, बिल्कुल हमारे बच्चे कंफ्यूज नहीं होते, सारे सही आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन, और बच्चों प्लीज ध्यान रखें, जो भी बच्चे यहाँ लाइव आ रखे हैं, वैसे तो ऐसा कम होगा लेकिन फिर भी जिन ऐसा भी चेक कर लो कि तुमने चैनल सब्सक्राइब करा हुआ है, नोटिफिकेशन ऑन करा हुआ है नहीं करा हुआ है, बेल आइकन और सब्सक्रिप्शन ये दोनों ले रखे हैं नहीं ले रखे हैं, मतलब क्लिक करा हुआ है नहीं करा हुआ है, क्योंकि अभी तक हमारा 48% रेट ऐसा चल रहा है जो बच्चे आ रहे हैं रेगुलर देख भी रहे हैं सेशन को लेकिन सब्सक्राइब नहीं करे हुए हैं। तो 48% समझ रहे हो कितना फर्क पड़ता है, जितना हमारा 1 लाख कुछ हम सब्सक्राइबर है, 48% ऐसे हैं, मतलब समझ लो अभी 50,000 लोग ऐसे हैं जो बस पढ़ रहे हैं बस बिना सब्सक्राइब करे, उन्हें रोज मिल जाता है उनकी प्लेलिस्ट में, ठीक है ना। दूसरा बच्चों positive vertical plane and positive horizontal plane क्या बनाएंगे? अब देखो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल हमेशा क्या एंगल बनाएंगे बच्चों? पॉजिटिव, तो दैट ऑलवेज मेक्स है इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ऑलवेज मेक कौन सा एंगल, ऑब्वियस ही बात है, दे ऑलवेज मेक्स है कितना एंगल बनाएंगे, 90 डिग्री बनाएंगे, ठीक है। अब बताओ 90 डिग्री बनाएंगे क्या बनाएंगे बताओ, ये गलती कर सकते हैं इसमें बच्चे वीपी और एचपी देख के सीधा 90 डिग्री आंसर करेंगे, क्या बताओ सही है कि नहीं? उसने एक वर्ड बोला है इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ये ध्यान रखिएगा। अब देखो इसमें भी गलती, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ये गलती करने के पूरे देखो 90 90 बच्चों ने भी आंसर किया, मेरा 90 बोलते तो वैसे ही श्योर हो जाते हो तुम लोग। ये वीपी है, ये एचपी है। अब देखो पॉजिटिव पॉजिटिव, अगर ढंग से क्वेश्चन नहीं पढ़ोगे तो सीधा आंसर कर दोगे। The positive vertical plane and positive horizontal plane, कितना एंगल आपने कहा 90 डिग्री, ये 90 डिग्री आपने बोल दिया 90 डिग्री, लेकिन उसने क्या बोला, उसने कहा क्लॉकवाइज नहीं एंटी क्लॉकवाइज चलना है। अब एंटी क्लॉकवाइज चलूंगा उल्टा तो ये एंगल कहलाएगा बच्चों, और ये एंगल कितना है, that is called 270 degree, 270 degree, तो that is B is the correct answer बच्चों, B is the correct answer. Clear है? सैन, सैन बैनिक जी बिल्कुल बिल्कुल डब्ल्यूपीएससी का भी सेशन करवाने जा रहा हूं मैं, टेंशन ना लें। Next question, the first angle projection the dash lies between dash and dash. अब देखो ऑब्वियस ही बात है, किसका बात कर रहा होगा, ऑब्जेक्ट की बात कर रहा होगा शायद। तो ऑब्जेक्ट लाइज बिटवीन, देखो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में ऑब्जेक्ट जो है वो किसके बीच में लाई करती है, ये होता है ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर के बीच में ये ऑब्जेक्ट है और ये प्रोजेक्शन प्लेन है। तो या तो ये दिया होगा आंसर कि object lies between projection plane and observer, तो यही आंसर है, बस खत्म, यही आंसर है कि फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में ऑब्जेक्ट जो है वो प्रोजेक्शन प्लेन और ऑब्जर्वर के बीच में लाई करती है। ऐसी बच्चों हर पोजीशन का ध्यान रखना आपको, चारों का ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि यही अगर मैं सेकंड एंगल बोलूंगा तो फिर ऑब्जेक्ट कहां लाई करेगी, ऑब्जेक्ट लाई करेगी, अब फिर हम बोलेंगे projection plane is lie between object and observer, ठीक है ना, यहां प्रोजेक्शन प्लेन जो है वो लाई करता है। एक सेकंड बच्चों, एक सर की क्लास लगानी थी। क्लियर है, ठीक है। तो यहां पे हमारा क्या है, याद रखिए इसको भी इस तरह से, ठीक है ना, तो ऐसे सारे याद रखिएगा केस, थर्ड में क्या होगा, फोर्थ में क्या होगा, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The position of reference line and top view in first angle projection are. तो बच्चों position of reference line and top view in first angle projection are, तो बच्चों, तो बच्चों रेफरेंस लाइन कहां लाई करेगी, रेफरेंस लाइन कहां लाई करेगी बताइए। अच्छा क्वेश्चन है ये भी, बताएं। फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में रेफरेंस लाइन जो है हमारी वो कहां पे लाई करेगी बच्चों। The position of reference line and the top view, तो टॉप फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में बच्चों टॉप व्यू कहां जाता है, टॉप व्यू जाता है नीचे, है ना, बिलो दी, अ, आपका, अच्छा इसमें सिर्फ रेफरेंस लाइन के बारे में बोला है। Top view in first angle projection are reference line lies above the top view. अच्छा वैसे पूछ रहा है तो ऑब्वियस ही बात है बच्चों, देखो सीधी बात है, ये आपका फ्रंट व्यू बनता है, ये रेफरेंस लाइन होती है और ये टॉप व्यू होता है, तो रेफरेंस लाइन लाइज अबव, ये रेफरेंस लाइन है आपकी जो टॉप व्यू से अबव लाई करती है, तो reference line lies above the top view, तो यही आंसर होगा सीधा सीधा। रेफरेंस लाइन जो है आपकी टॉप व्यू से अबव लाई करेगी। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन इसमें नहीं है। क्लियर है? Very good, very good. Please बच्चों बने रहें, बने रहें, जाएँ ना, पूरे क्वेश्चन करके जाएँ। अभी हम हाफ जर्नी हमारी हो चुकी है, 50 क्रॉस कर गए हम लोग, ठीक है। तो बस थोड़ा ही और टाइम बचा है, 50 क्रॉस कर गए, 50 और बचे हैं। If an object is placed in first quadrant, बच्चों ध्यान से सुनिएगा क्योंकि प्रोजेक्शन में क्वेश्चन आएँगे तो बच्चों इसी तरह के बड़े लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन आएँगे, थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है बच्चे। हम, चलो अभी मैं बताऊँगा वो बारे में। If an object is placed in first quadrant such that one of the surface of the object is coinciding with the vertical plane, what is the correct position of the views from the following. देखो अब ध्यान से सुनिएगा, अगर वो कह रहा है कि किसी ऑब्जेक्ट को हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में प्लेस करते हैं इस तरह से, one of the surface of the object is coinciding with the vertical plane. अब देखो मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, ऐसे मैं कोई ऑब्जेक्ट बोल लेता हूँ, ऐसे कोई ऑब्जेक्ट बोल लेता हूँ मैं, आ, मान लीजिए कोई ऐसे ऑब्जेक्ट है, ऐसे ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ इस तरह से। हमने फर्स्ट एंगल में ऐसे रखी कि पहला जो वर्टिकल प्लेन है उसके साथ चिपका के रखी है, उसके साथ कैसे रखी है, चिपका के रखी है, ठीक है, उसके साथ हमने चिपका के रखी है हमारी कोई बॉडी ऑब्जेक्ट, ठीक है। वो क्या बोल रहा है, coinciding with the vertical plane, है ना, चिपका के। What is the correct position of views from the following, इससे हमें व्यू कैसे दिखाई देंगे बच्चों। अब देखो आपने इससे चिपका के रखी है, ठीक है ना, तो हमारा जो वो आएगा व्यू कैसे आएगा। अब जैसे ये वाली ऑब्जेक्ट देखो सामने से कैसे दिखाई देगी, फ्रंट व्यू इसका कुछ ऐसे दिखाई देगा बच्चों, ऐसे दिखाई देगा इसका फ्रंट व्यू, ये रेफरेंस लाइन है। और टॉप व्यू इसका कैसे दिखाई देगा, टॉप व्यू बिल्कुल यहीं से चिपक के दिखाई देगा ऐसे करके, है ना, टॉप व्यू यहीं से। तो front view touches the reference line, बिल्कुल फ्रंट व्यू जो है वो रेफरेंस लाइन को टच कर रहा होगा। एंड द, uh, फ्रंट व्यू क्या रेफरेंस लाइन को टच कर रहा होगा, नहीं ये तो नहीं हो सकता। चलो देखते हैं अभी। The side view touches the reference line, the top view touches, तो बच्चों टॉप व्यू टच करेगा क्योंकि फ्रंट व्यू तो ऊपर भी हो सकता है ना भाई, फ्रंट व्यू तो इसके ऊपर भी, ध्यान से देखो ये तो इसके ऊपर भी हो सकता है, ठीक है ना, तो ये तो आंसर नहीं होने का भाई, ये तो ऊपर भी हो सकता है लेकिन टच इधर कर रहा है ना चिपक के यहाँ, तो टॉप व्यू बल्कि रेफरेंस लाइन के साथ चिपक के बनेगा, तो टॉप व्यू जो है वो टचेज। ये थोड़ी इमेजिनेशन वाली बात है भाई, हर बच्चे के काम नहीं है ये, वैसे तो इंजीनियरिंग करी है तो इतना इमेजिनेशन करना आना चाहिए। क्लियर है, समझ आ रही बात? बताओ किस किस के समझ नहीं आया, स-, समझ में आ रहा है सिंपल, ठीक है, क्योंकि डायग्राम मैं इससे भी बेहतर बना सकता हूं कि मान लीजिए ये टॉप व्यू इसका ऐसे लाई करेगा इस तरह से, लेकिन जो फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू इसका ऐसे लाई करेगा, लेकिन टॉप व्यू जो है वो इससे चिपक के बनेगा। क्यों? क्योंकि वो वर्टिकल प्लेन पे चिपका हुआ है बॉडी, तो वर्टिकल प्लेन पे चिपका हुआ, जब उसे टॉप से देखोगे तो रेफरेंस लाइन बिल्कुल चिपकी नजर आएगी ना, तो that's why. Clear है? तो C is the correct answer. Very good. ऐसे क्वेश्चन कई हैं बच्चों इस तरह के, आपको इमेजिन करना आना चाहिए, नहीं तो पेपर में गड़बड़ हो जाएगा।
नहीं, कितना ऊपर है इससे मतलब नहीं है, कितना ऊपर है इससे तो मतलब नहीं बोला ना उसने। उसने ये बोला ना कि वो प्रोजेक्शन प्लेन पे चिपक के है, तो चिपक के है तो व्यू हमारा यहाँ यहाँ कहीं भी हो सकता है ना, चिपक के नीचे ऊपर ऊपर नीचे, ठीक है ना। लेकिन जो चिपकने के बाद हमें कंफर्म मिलेगा वो ये मिलेगा कि टॉप व्यू हमें चिपका हुआ दिखाई देगा, वो हमने सिंपल समझ गए, ठीक है। इधर देखो अब, अब दूसरा वाला केस, अब बताओ, अब ये आप सॉल्व करो। If an object is placed in first quadrant such that one of the surface of the object is coinciding with the horizontal plane. अब मैंने आपके ऑब्जेक्ट को कैसे रखा है, ये मेरा वर्टिकल प्लेन है और ये मेरा हॉरिजॉन्टल प्लेन है। तो अब ये समझ लीजिए मैंने ऑब्जेक्ट को कैसे रखा है कि जो मेरी ऑब्जेक्ट है उसको मैंने हॉरिजॉन्टल प्लेन पे रखा है चिपका के, with coinciding with the horizontal plane. तो अब ऑब्जेक्ट मेरी जो है वो इस पे हॉरिजॉन्टल प्लेन पे ही है। चलिए बताइए, अब हॉरिजॉन्टल प्लेन पे ही है, अब आपको कैसे दिखाई देगा बताइए? सामने से देखोगे तो अब सेम ऐसे ही, अब बल्कि अब फ्रंट व्यू बिल्कुल टच करते हुए होगा हमारे इसको, ठीक है ना, और ये ऊपर से दिखाई देगा कुछ दूरी पे ऐसे, सिंपल। तो अब क्या बोलेंगे, front view touches the reference line, है ना, फ्रंट व्यू जो है वो रेफरेंस लाइन को टच करते हुए होगा, साइड व्यू टच, देखो ना सिंपल, यहाँ से देखोगे तो इसी लाइन पे इसका बेस दिखाई देगा ना, बस ये लाइन है रेफरेंस लाइन, ये रेफरेंस लाइन है, इसी पे इसका बेस दिखाई देगा, तो बस simple. A will be the correct answer. देखो देखो सबके आंसर सही आ गए, ए ए, मतलब समझ गए आप सब लोग, आप सब लोग समझ गए बच्चों, ठीक है ना। बच्चों बस टिके रहो, मैं वही कह रहा हूं टिके रहो। देखो आप देख ही रहे हो कि बच्चे 260-70 जा रहे हैं फिर वापस चले जा रहे हैं, तो बहुत कम बच्चे होते हैं जो मजबूती के साथ बने रहते हैं पूरे सेशन में, नहीं तो सबका संयम बोल जाएगा। देखो एक बच्चा गुस्से में वो कर रहा है कि आप जैसे टीचर ही कंपटीशन टफ कर रहे हैं। बिल्कुल बच्चे, बिल्कुल सही बात है, कोचिंग ही सबसे बड़ी वजह है आज की डेट में कंपटीशन को टफ करने के लिए, सिंपल सी बात, ठीक है। तो वैसे तो मैं सभी बच्चों को बोलता हूं कि जिंदगी का सबसे सही चीज वही है कि आप कॉलेज में पढ़ें, सबसे जरूरी। कॉलेज में जितना डेप्थ में पढ़ें, टीचर जितना अच्छा कॉलेज में पढ़ाए, ठीक है ना, वो सबसे बेस्ट होता है। यहाँ तो सब यही है बच्चों, यहाँ तो कंपटीशन बढ़ता रहेगा, समझ रहे हैं ना, आप पढ़ेंगे बढ़ेगा ही, अब क्या कर सकते हैं उसमें। If an object is placed in first quadrant such that one of the surface of the object is coincide with both, अब देखो ये क्वेश्चन केस आ गया बच्चों बोथ के साथ, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों के साथ कोइंसाइड कर रहा है। अब कैसे करेगा, what is the correct position. अब देखो, अब इसको भी थोड़ा इमेजिन करो बच्चों। अब ये हमारे प्लेन हो गए, अब ऑब्जेक्ट जो है हमारा वो दोनों के साथ कोइंसाइड कर रहा है, मान लीजिए इसके साथ भी कोइंसाइड कर रहा है और इसके साथ भी। अब हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो दोनों के साथ चिपक के है, वीपी के साथ भी और एचपी के साथ भी।
अब क्या बनेगा व्यू? तो अब साफ साफ सी बात है, ये रेफरेंस लाइन है, इसी पे सामने से देखोगे चिपक के ऐसे दिखाई देगा, इसी पे रेफरेंस लाइन को टच करते हुए, और ऊपर से देखोगे तो इसी के साथ चिपक के ऐसे दिखाई देगा। तो दोनों जो है वो टच करते हुए होंगे। तो top view touches the reference line, no. Top view and side view touches the reference line, no. Both side view touches each other, no. Top view and front, uh, front, top view and front touches each other at reference line, बिल्कुल सही, दोनों ही जो है हमें रेफरेंस लाइन में टच करते हुए दिखाई देंगे। क्लियर है बच्चों? क्लियर है? समझ में आ गई बात? Very good, very good, very good, very good, very good. चलिए चलिए next question, where is the position of a back view in first angle projection? बच्चों बताओ, ये बताओ अब आप कैसे फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में बैक व्यू की पोजीशन कहां दिखाई देगी बच्चों? हमारा फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में बैक व्यू जो है हमारा कहां दिखाई देगा? ये अब से पूछता है, बैक व्यू पूछेगा, बॉटम व्यू पूछेगा, फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू तो आपने बता दिया था वर्टिकल प्लेन पे दिखाई देगा, बैक व्यू कहां दिखाई देगा? फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन बोल रहा है बच्चों, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में। अब देखो कोई बॉडी है आपकी, कोई बॉडी है आपकी ऐसे, इसका फ्रंट व्यू आपको सामने दिखाई दे रहा है। अब फ्रंट व्यू सामने है तो where will you the back view? भाई फ्रंट के पीछे वाला बैक व्यू हुआ, तो बैक व्यू आपका कहाँ दिखाई देगा बच्चों? तो याद रखिए बैक व्यू आपका और कहीं नहीं, दैट इज अ लेफ्ट या राइट में ही जा सकता है, तो that comes in the right hand side view first angle के हिसाब से। ठीक है, समझ आ रही बात? ठीक है ना, क्योंकि एंड ऑफ साइड व्यू ही दिखता है बच्चों, एंड ऑफ साइड व्यू ही दिखता है, तो that will be in the right side of a right hand side view, right hand side view के राइट साइड में, राइट हैंड साइड व्यू के राइट साइड में इस तरफ में दिखाई देगा, यही है ना, बस बोलने का तरीका ध्यान रखना है। क्लियर है? अब जैसे इसी का दूसरा क्वेश्चन क्या हो जाता है, where is the position of bottom view, bottom view in first angle projection. अब टॉप व्यू तो आप एचपी में देख रहे हो, तो बॉटम व्यू क्या हो जाएगा? उसी एंगल में चलना है, रोटेशन वही होना चाहिए। बॉटम व्यू क्या हो जाएगा? तो बॉटम व्यू हो जाएगा बच्चों फ्रंट व्यू के ऊपर वाला। ये देखो, ये एक्चुअली में ना एक पूरी पेटी है, क्यूब है, ऐसे ऐसे है नहीं, पूरा पूरा बॉक्स, इस तरह का बॉक्स है। ये आपका फ्रंट व्यू है, ये आपका टॉप व्यू है फर्स्ट एंगल पोजीशन के हिसाब से, फ्रंट व्यू टॉप व्यू, ठीक है। ये आपका बैक व्यू है, ठीक है, ठीक है ना, ये आपका बैक व्यू है, ये टॉप व्यू है, ये आपका बॉटम व्यू है। तो फ्रंट व्यू के ही ऊपर, फ्रंट व्यू के ही ऊपर आता है आपका बॉटम व्यू, ठीक है ना। तो that is your bottom view, front view के ही ऊपर ये आपका बैक व्यू है, ठीक है, फ्रंट व्यू के सामने बोल लो, ठीक है। तो याद रखिए यहां हमारा आएगा that is called your above the front view, above the front view, क्लियर है? इस बॉक्स से ही समझो बच्चों जो मैं लिख रहा हूं बस ये सामने, ठीक है। ये आपका साइड व्यू है, ये आपका उधर वाला भी साइड व्यू है। अब साइड व्यू के राइट साइड में ये बैक एंड व्यू आ गया, ठीक है। राइट साइड के साइड व्यू में बैक एंड व्यू आ गया, ये लेफ्ट साइड के साइड व्यू इधर हो गया, फ्रंट व्यू आ गया, इस तरह से। तो ये चलेगा भी ऐसे ही रोटेशन में, क्लॉकवाइज आप ले रहे हो ना पूरा, तो क्लॉकवाइज ही देखना है सारा कुछ। बस इस बॉक्स को ध्यान रख लो, अपने आप समझ में आ जाएगा। The third angle projection the dash lies between. तो बच्चों थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में ऑब्जेक्ट कहाँ लाई करेगी बताओ? थर्ड एंगल प्रोजेक्शन है तो हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ लाई करेगी? थर्ड एंगल प्रोजेक्शन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो थर्ड एंगल में हमारी ऑब्जेक्ट लाई करेगी हमारी कहाँ, क्या बोलेंगे, ऑब्जेक्ट प्रोजेक्शन प्लेन ऑब्जर्वर। तो यहाँ पे सेम वही बोलोगे बच्चों, किस किस के बीच में लाई कर रही है हमारी ऑब्जेक्ट जो है, the third angle projection, projection plane lies between, यहाँ पे क्या आएगा, projection plane lies between object and observer, observer और ऑब्जर्वर के बीच में है आपका प्रोजेक्शन प्लेन, ठीक है। तो यहां बोलेंगे प्रोजेक्शन प्लेन ऑब्जेक्ट और observer is the correct answer. Clear है? क्लियर है? ऑब्जर्वर कहां है? ऑब्जर्वर इन्फिनिटी में, देखो ना बच्चे, ऑब्जर्वर हमेशा ये होता है, ये ऑब्जेक्ट होती है। देखो ये तो सारे व्यू आपके समझ में आ जाना चाहिए। देखो सिंपल सी बात है, ये ऑब्जर्वर है, हमेशा यहीं से देखेगा। ऑब्जर्वर की पोजीशन चेंज नहीं होनी बच्चों, ये एट इन्फिनिटी पे होता है, ये हमेशा यहीं से देखता है, यहीं से देखता है। तो जब मैं ऑब्जेक्ट यहां रखूंगा तो ये प्लेन है, अब आप देख लो बीच में क्या है, ऑब्जेक्ट आ रही है। जब मैं ऑब्जेक्ट इस वाले एंगल पे रखूंगा तो अब देखो बीच में क्या आ रहा है, प्लेन आ रहा है। जब मैं यहां रखूंगा ऑब्जेक्ट तो बीच में क्या आ रहा है, देखो प्लेन आ रहा है। ऑब्जर्वर यही है, ठीक है ना, ऑब्जर्वर यही है। और जब यहां रखूंगा तो अब आप देख रहे हो बीच में वापस ऑब्जेक्ट आ रही है। तो दो सेट में ऑब्जेक्ट बीच में है, दो सेट में प्लेन बीच में है, simple. Next question, the position of right hand side view and front view of an object kept in third quadrant and projections are drawn. तो बच्चों वही है, थर्ड क्वाड्रेंट की बात करें, थर्ड एंगल पोजीशन के हिसाब से क्या दिखाई देता है आपको? थर्ड एंगल पोजीशन के हिसाब से आपको क्या दिखाई देता है? तो वही आपको बताना है, जैसे हमने फर्स्ट एंगल पोजीशन के हिसाब से बताया था वैसे ही आपको यहाँ पे ही बताना है कि थर्ड एंगल पोजीशन के हिसाब से आपको क्या, कहाँ पे क्या दिखाई देता है। तो थर्ड एंगल पोजीशन में आपको front view and top view are kept in the position of right side view. Right side view आपको कहाँ दिखाई देगा? That is in right side view is right side of the front view और the right side view and the front view.
Of an object kept in third quadrant and projections are drawn. Side projections बच्चों right side of front view, तो ये तो नहीं हो सकते फ्रंट व्यू के लेफ्ट में, अबव तो भूल जाओ ये नहीं है। Right side view is below the front view भी नहीं है, अबव और बिलो तो भूल जाओ, लेफ्ट और राइट ही का कंफ्यूजन होता है। तो जब हम थर्ड एंगल की बात कर रहे हैं तो तब हमारा कहाँ दिखाई देगा, right side view is left side of the front view, right side of the front view. यही देखो बच्चों ये है हमारा, और इसके हिसाब से हमारा क्या हुआ, राइट साइड। देखो किसी राइट का राइट अगर हम बोलेंगे तो वो एक तरह से लेफ्ट बन जाता है ना, तो डायरेक्ट लेफ्ट की जरूरत नहीं है, जैसा ऑप्शन है उसके हिसाब से ही आप चलोगे, तो that is ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। Next question, the position of reference line and top view in third angle projections are. The position of reference line and top view in third angle projections are, ठीक है, रेफरेंस लाइन लाइज अबव, तो बच्चों सिंपल है, position reference line and top view in third angle projection में रेफरेंस लाइन और टॉप व्यू क्या है, ये तो हमने ले लिया क्वेश्चन। थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या हो जा रहा है हमारा, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में हमारा ये बन जा रहा है, ये ऊपर चला जा रहा है ये वाला प्लेन, तो हमारा क्या हो रहा है, टॉप व्यू ऊपर है, तो रेफरेंस लाइन जो है वो हमारी बिलो दी टॉप व्यू है, रेफरेंस लाइन जो है हमारी वो बिलो दी टॉप व्यू होती है, ठीक है ना, रेफरेंस लाइन जो हमारी होती है वो बिलो दी टॉप व्यू होती है। क्लियर है, ठीक है। एक सेकंड जरा, चलो चलो राइट साइड, अभी देखो राइट साइड और लेफ्ट साइड कंफ्यूज कराना आपको बिल्कुल करेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके लिए एक काम करो, बस अभी फिलहाल आंसर याद रख लो, तो बता रहा हूं मैं आपको, इसको आप एक ही चीज से समझ सकते हो, ये ऐसे नहीं समझ में आएगा, इसको आप एक ही चीज समझ सकते हो, वो है बॉक्स। मैं आपको बॉक्स से समझाऊंगा बच्चों, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, एक खुली पेटी से, कि कैसे राइट का राइट में जा रहा है, कैसे लेफ्ट का लेफ्ट में जा रहा है, कैसे, बहुत आसानी से समझ आएगा, यकीन मानिए, ठीक है। तो अभी फिलहाल आंसर याद रख लो, उसको आराम से हम एक छोटे से वीडियो में देखेंगे, आपके बिल्कुल आराम से समझ में आ जाएगा, जिसको कंफ्यूजन हो रहा है लेफ्ट राइट में, ठीक है ना। हाँ, जैसे जैसे बॉटम और टॉप में कंफ्यूजन हो रहा है बच्चों को, तो मैं आराम से बता दूंगा, अभी बता दूंगा जल्दी, ठीक है। तो उसके लिए छोड़ दो उस वीडियो को, देख लेना, छोटा सा एक मिनट का वीडियो को, उसमें एक मिनट में समझ में आ जाएगा, लेकिन जरा बॉक्स चाहिए समझने के लिए, तभी बहुत अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। चले चलो, या पूरा डायग्राम बनाना पड़ेगा फिर, तो उसको भी फिलहाल छोड़ दो, कर लेते हैं। A slender axis is perpendicular to the profile plane, the top view will be. देखिए बच्चों, अब इससे आपको पहचानना है कि वो सिलेंडर कैसे रखा हुआ है, बस इतना पहचानना है। देखो वो कह रहा है और ये वाला, ये है ना प्रोफाइल प्लेन, देखो दिख रहा है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये वाले प्लेन पे इसके परपेंडिकुलर एक्सिस सिलेंडर की, तो कैसे हुआ ये वाला, ऐसा हुआ ना, ये सिलेंडर है मानो मेरा खड़ा, वर्टिकल एक्सिस ये है इसकी, जब मैं प्रोफाइल प्लेन के परपेंडिकुलर रखूंगा तो ऐसे रखूंगा, ऐसे रखते ही क्या हो जाएगा, देखो ऐसे रखते ही क्या हो जाएगा, ये ऐसे रखते ही ऐसे हो जाएगा, है ना, ऐसे हो जाएगा। तो अब इसके हिसाब से आपको पूछ रहा है टॉप व्यू, तो टॉप व्यू में क्या दिखाई देगा अब आपको? रेक्टेंगल दिखाई देगा ना। अब टॉप व्यू में आपको क्या दिखाई देगा बच्चों? रेक्टेंगल दिखाई देगा, सिंपल। टॉप व्यू में आपको क्या दिखाई देगा? रेक्टेंगल दिखाई देगा। तो सिंपल आंसर इज दिस, ठीक है। तो बस गलती वही होती है, बच्चे सर्कल आंसर करते थे, जैसे कुणाल ने कर दिया आंसर। सर्कल तब दिखाई देगा जब सिलेंडर सीधा खड़ा होगा, और सिलेंडर सीधा खड़े का मतलब क्या हुआ कि parallel to the profile plane. तभी तो मैंने जो स्टार्टिंग में डायग्राम बना के दिखाया था, जो बच्चे बीच में ज्वाइन हो रहे हैं उनको बोलना सेशन पूरा देखें, क्योंकि बीच शुरुआत में मैंने सारे प्लेन्स के नाम बताए थे, इसलिए एक क्वेश्चन मुझे पता है सबको जरूरत पड़ेगी आगे, ठीक है। Next question, a square pyramid is resting on a vertical plane. एक स्क्वायर पिरामिड है बच्चों जो वर्टिकल प्लेन पे रेस्ट कर रहा है with base parallel to the vertical plane. तो अब ये भी कैसा हुआ, ये भी ऐसे हो गया बच्चों, वर्टिकल प्लेन के बेस जो है वो पैरेलल है, तो लेटा हुआ हो गया ये भी, ठीक है ना। The side view will be, side view आपको क्या मिलेगा बच्चों बता दो खुद ही, दिख रहा है साइड व्यू तो आपको मिलेगा क्या बताओ। बहुत अच्छे क्वेश्चन है बच्चों, यही सब के क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलेंगे भी आपको, अगर सिलेबस के हिसाब से आया तो। सिलेबस के हिसाब से नहीं आया, कुछ नया अतरंगी करना चाहेंगे तो बात अलग है, ठीक है ना। सिलेबस के हिसाब से आया तो यही सब क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। क्या मिलेगा देखने को? ट्राइंगल, बिल्कुल सही। क्या मिलेगा? पॉलीगन विद फोर साइड मिलेगा क्या? पिरामिड है, देखो सोच के आंसर करना। हम्म, क्या मिलेगा? ट्रायंगल मिलेगा बच्चों, ज्यादा सोचने की कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, दैट विल बी ट्रायंगल, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, a triangular prism is placed in projection plane such that the square surface is parallel to the horizontal plane, the top view front view will be. देखो बच्चों, a triangular prism is placed, अब एक ट्रायंगुलर प्रिज्म की बात कर रहे हैं हम, is placed in projection plane, projection plane में रखा हुआ है, such that the square surface is parallel to the horizontal plane. उसका जो स्क्वायर सरफेस है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन के पैरेलल है, तो top view front view will be, top view front view में क्या बना दिखाई देगा? अब देखो ये और बढ़िया हो गया, बताओ टॉप व्यू फ्रंट व्यू में आपको क्या दिखाई देगा बच्चों? ट्रायंगुलर प्रिज्म में पहले तो थोड़ा सा शेप्स वगैरह देख लेना, ठीक है ना, शेप्स वगैरह भी देख लेना, क्योंकि शेप्स भी थोड़ा सा पता हो तब तो आदमी कुछ सोचे भी, नहीं तो फिर उसी में भी मिस्टेक करेगा, ठीक है ना। किस तरह होता है ट्रायंगुलर प्रिज्म, देखा कुछ ऐसा होता है बच्चों, सामने से व्यू इसका ऐसे ऐसे दिखाई देता है, थोड़ा गंदा बन गया ये, ऐसा, ठीक है, that is called triangular prism, ठीक है ना, इसको बोलते हैं। और नीचे ये होता है, ये स्क्वायर सरफेस होता है इसका, इस तरह स्क्वायर सरफेस होता है इसका, ऐसा। तो अब ये स्क्वायर सरफेस अगर हम पैरेलल रख देते हैं, किसके, parallel to the horizontal plane, horizontal plane के पैरेलल मतलब सीधा स्ट्रेट रख दिया हमने, ठीक है ना, parallel to the horizontal plane मतलब सीधा स्ट्रेट रख दिया। टॉप व्यू क्या दिखाई देगा आपको बच्चों, टॉप व्यू आपको क्या दिखाई देगा, टॉप व्यू इसका ट्रायंगुलर दिखाई देता है कुछ ऐसे, टॉप व्यू इसका ट्रायंगुलर दिखाई देता है कुछ ऐसे, ठीक है ना। तो टॉप व्यू आपको ट्रायंगुलर दिखाई देगा। तो आंसर क्या हुआ ट्रायंगल का यहाँ पे, top view and front view, front view will be, front view कैसा दिखाई देगा, फ्रंट व्यू आपको क्या दिखाई देगा, फ्रंट व्यू आपको क्या दिखाई देगा, फ्रंट व्यू जो है थोड़ा सा हमें रेक्टेंगल शेप में दिखाई देगा। तो क्या आंसर बनेगा इसका बताएँ, पेंटागोनल प्रिज्म, हाँ वही एक ही बात हो गई। पेंटागोनल प्रिज्म अलग है बच्चों, वो उस, उसको, उसको भी क्वेश्चन हो सकता है मैंने लिया हो, ठीक है ना, वो अलग है। तो हमें बच्चों यहाँ पे टॉप व्यू हमें पूछ रहा है, तो टॉप व्यू हमें दिखाई देगा ये हमारा, दैट इज, एक सेकेंड इसका फिगर दिख जाए तो और मज़ा आ जाए। एक तो ये चलते लेक्चर में ना इमेज उठानी बड़ी मुश्किल काम हो जाता है मेरे लिए, तो इसको तो या तो पहले से लगा के रखो तो बात है, तब तो आसान है, नहीं तो, तो बड़ा मुश्किल है। एक सेकेंड, हम्म ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूँ कैसा कैसा ये व्यू दिखाई देता है, ठीक है। ये आपका जो फ्रंट व्यू है बच्चों, फ्रंट व्यू आपका रेक्टेंगल नजर आता है, ठीक है, फ्रंट व्यू आपका रेक्टेंगल नजर आता है, ठीक है। और टॉप व्यू जो है आपका, वो आपका इनिशियल टॉप व्यू जो है वो ट्रायंगल नजर आता है। तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। लेकिन जो इसका फाइनल टॉप व्यू होता है ना, इनिशियल टॉप व्यू तो हम बोल रहे हैं एक साइड, जब फाइनल टॉप व्यू होता है तो वो भी रेक्टेंगल नजर आता है, आपको पता है, अगर आपने प्रॉब्लम सॉल्व करी हो शायद आपको तब दिखाई देगा ये, ठीक है, ट्रायंगुलर प्रिज्म का, कि इसका फाइनल टॉप व्यू भी ना कुछ ऐसा नजर आता है, कुछ इस तरह का, तो वो भी एक तरह का रेक्टेंगल ही नजर आता है, ठीक है ना। मैं आपको व्यू हो सके तो दिखाऊंगा, लेकिन अभी तो पॉसिबल नहीं है। तो फिलहाल आंसर इसका हम लोग जो है वो डी आंसर करते हैं। तो रेक्टेंगल ट्रायंगल तो ट्रायंगल रेक्टेंगल, मतलब मेरे को बस थोड़ा सा ये हो रहा है कि सी आंसर भी हो सकता था अगर फाइनल टॉप व्यू के हिसाब से चलता, बट फिलहाल मैं आंसर डी कर रहा हूं। अगर कुछ चेंजेस होंगे तो मैं बता दूंगा, नहीं तो फिर डी आंसर को मान के चलेंगे। Next question, a regular cone is rested on a base on horizontal plane. एक हॉरिजॉन्टल कोन में रेगुलर कोन अगर हम रख दें तो हमें फ्रंट व्यू कैसा दिखाई देगा? फ्रंट व्यू बच्चों सिंपल है, फ्रंट व्यू। अब याद रखिए ट्रायंगल कौन सा दिखाई देगा ये भी समझना जरूरी है, ये भी समझना जरूरी है। डायग्राम दिखा दूं, रुक जाओ फिर। ये थोड़ा सा क्वेश्चन डायग्राम वाले मैंने आगे वैसे लिए हुए हैं डायग्राम, बस इसी के थोड़ा सा समझने में दिक्कत है। एक्चुअली क्या है वो स्क्वायर पिरामिड और उसमें कंफ्यूजन हो जाता है, क्या है स्क्वायर पिरामिड और उसमें, तो वो बिल्कुल सही है कि डायग्राम से आपको थोड़ा ज़्यादा समझ में। चलो मैं देखता हूँ कोशिश करके डायग्राम निकालने की। अभी फिलहाल इसको आंसर करें बच्चों। A regular cone is rested on a base, एक रेगुलर कोन को हम बेस पे अगर रखें on horizontal plane, the front view will be, front view आपको क्या दिखाई देगा? फ्रंट व्यू सिंपल कोन। अब ट्रायंगल तो सबको पता है ट्रायंगल दिखाई देगा, लेकिन कौन सा ट्रायंगल ये भी तो समझना जरूरी है, कौन से ट्रायंगल की बात हो रही है बताएं। That is circle, ये तो हटाई दो। क्या इक्विलेटरल ट्रायंगल दिखाई देगा? नहीं ना, ये भी हटा दो। अब बताओ स्केलिन ट्रायंगल दिखाई देगा या आइसोसेलेस? बताओ स्केलिन ट्रायंगल दिखाई देगा या आइसोसेलेस? भाई यहाँ पे स्केलिन ट्रायंगल का मतलब समझ लो पहले। आइसोसेलेस मतलब होता है जिसकी टू साइड्स इक्वल होती हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है जिसकी ऑल साइड्स इक्वल होती हैं, ठीक है। स्केलिन ट्रायंगल होता है जिसकी all sides are different, all sides are unequal, ये याद रखिए। तो जिसकी तीनों साइड्स अनइक्वल दिखाई देती हैं। तो अगर हम regular cone is rested on a base बोल रहे हैं तो अब इन्हीं में से कौन सा ट्रायंगल हुआ बच्चों रेगुलर कोन के हिसाब से? अब आप आंसर कर सकते हैं, बताओ। ठीक है, अब बताओ आइसोसेलेस आंसर होगा कि स्केलिन आंसर होगा? अब तो कर सकते हो आंसर जिसको भी कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है ना। दैट इज रेगुलर कोन है सिंपल, तो कम से कम दो साइड तो बराबर हुई, दो साइड बराबर हुई तो आइसोसेलेस ट्रायंगल हमारा हुआ, ठीक है, ठीक है ना। रेगुलर कोन दिया है ना इसलिए।
समझ आ गई बात? और अगर कहीं और आएगा, कोई और क्वेश्चन आएगा किसी और तरह का, तो तब स्केलिन ट्रायंगल का ध्यान रखना। मैंने इसलिए तीनों बता दिया आपको, ट्रायंगलों के मतलब क्या है उसके हिसाब से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रिज्म में अभी आपको सारे दिखा दूँगा, ठीक है, इमेजेस में कोई टेंशन ना लीजिए। A cube is placed on horizontal plane such that one of the space diagonal is perpendicular to the horizontal plane, the top view will be. A cube is placed on a horizontal plane, एक क्यूब को हमने हॉरिजॉन्टल प्लेन में रखा इस तरह से, such that the space, uh, such that one of the space diagonal is perpendicular to the horizontal plane, ठीक है, the top view will be. अब देखो बच्चों, अब एक स्क्वायर क्यूब को हमने रखा है, लेकिन इस तरह रखा है कि जो उसका वन ऑफ द डायगोनल है वो परपेंडिकुलर रहे। तो मतलब अब देखो, अब क्यूब को ही देखो तो मान लीजिए ये डायगोनल है, तो ये डायगोनल को परपेंडिकुलर, तो मतलब हमने क्यूब को अब ऐसे रख दिया बच्चे, क्यूब को हमने ऐसे रख दिया इस तरह से, समझ रहे हैं आप, ऐसे हॉरिजॉन्टल प्लेन पे। तो इसका डायगोनल जो है वो क्या है, परपेंडिकुलर है हॉरिजॉन्टल प्लेन के, ठीक है। तो अब आप बताओ आपको टॉप व्यू जो है वो क्या दिखाई देगा। देखो कितना सही क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन तो बढ़िया है बच्चों, सिंपल तो आपको ऑब्वियसली बात है पूछेगा तो सभी आंसर कर देंगे ना। जब आपको थोड़ा सा कुछ ऐसा पूछेगा ट्रिकी बना के कि ऐसा कर दें तो क्या होगा, वैसा कर दें तो क्या होगा, तो तभी आपका जो है वो क्वेश्चन बढ़िया बन के आता है, ठीक है। तो बताएँ बच्चों, अब यहाँ पे क्यूब के लिए पूछ रहा है आपको, तो बताएँ क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑक्टागन दिखाई देगा, स्क्वायर दिखाई देगा, हेक्सागन दिखाई देगा या रेक्टेंगल दिखाई देगा? बताएँ, बताएँ बच्चों, प्लीज थोड़ा इमेजिन करना जरूरी है, नहीं तो फिर बहुत पीछे छूट जाओगे। बताओ क्या दिखाई देगा? Hexagon, very good very good, बहुत अच्छा बच्चों, जो बच्चे समझ पाए बहुत अच्छा, हेक्सागन दिखाई देगा, हेक्सागन दिखाई देगा। अब ये है ना कि सारी चीजें मैं यहाँ पे ड्रॉ नहीं करके दिखा सकता आपको, ये तो बहुत ईडी है बच्चों, ईडी, ईडी विदाउट इमेजिनेशन। मुझे अपने टीचर की बात याद आती है कि एक बार हम तीन चार लड़के ड्राइंग कर रहे थे ईडी अपने फर्स्ट ईयर में, तो हमारा एक जबरदस्त टीचर थे, बहुत ही जबरदस्त ईडी के, तो वो आके कहने लगे कि ऐसे बनेगा ऐसे बनेगा, और दो तीन बच्चों को तो उन्होंने साफ बोल दिया कि सपने आते हैं आपको, उसने कहा नहीं सर नहीं आते, तो उसने कहा आप कभी ईडी नहीं बना सकते। मतलब इमेजिनेशन नहीं है जिसके अंदर वो नहीं सोच पाएगा कि कैसे, सब कुछ पेपर पे दिखाना बड़ा मुश्किल काम है। जैसे मैं इसको कैसे दिखाऊं हेक्सागन, ठीक है ना, लेकिन अगर क्यूब को आप देखोगे तो that will look like your hexagon. तो याद रखें, बिल्कुल सही, जिन बच्चों ने भी आंसर किया बहुत अच्छा, ठीक है, बिल्कुल सही है, C is the correct answer, very good. Next question, a hexagonal nut, बच्चों अब कोई हेक्सागोनल नट है आपका, हेक्सागोनल एक दो तीन चार पाँच छह, छह, कोई आपका हेक्सागोनल नट है मान लीजिए इस तरह का, हम बोलें is placed on a horizontal plane such that the axis is perpendicular to the profile plane. अब प्रोफाइल प्लेन ये तो मतलब नट कैसे रखा है, नट अब ऐसे रखा है। अब देखो ये तो कितना आसान था बताना, टॉप व्यू फ्रंट व्यू, अब नट ऐसे रखा है बच्चों। अब आप इस हिसाब से सोचें कि नट ऐसे रखा है, अभी एक दो तीन चार पाँच, ज्यादा हो गया ना, एक सेकेंड, ये दो तो ऐसे बना देना क्योंकि हॉरिजॉन्टल प्लेस रखा है तो ऐसे ही होगा। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः, ये हेक्सागोनल नट है बच्चों आपका। अब हमने ऐसे रखा है, ठीक है, सही पढ़ा मैंने। Nut is placed on a horizontal plane such that the axis is, axis जो ये है सामने, axis is perpendicular to the profile plane, profile plane सामने उसके परपेंडिकुलर, ठीक है। The top view and the side view will be, तो बच्चों बताओ साइड व्यू में तो देखो आपको हेक्सागन ही मिलने वाला है, टॉप व्यू में क्या मिलेगा आपको? टॉप व्यू में देखो ये एक एज होगी, ये एक एज होगी, ये एक एज होगी, ये एक एज होगी, है ना। टॉप व्यू में हमें रेक्टेंगल मिलने वाला है बच्चों, तो टॉप व्यू में मिलेगा हमें रेक्टेंगल और साइड व्यू मिलेगा हमें हेक्सागन। तो that is the correct answer, hexagon rectangle rectangle hexagon. Top view पहले पूछ रहा ना, टॉप व्यू पहले पूछ रहा है तो टॉप व्यू में रेक्टेंगल मिलेगा बिल्कुल। तो A will be the correct answer. बताओ समझ में आ गया, क्लियर है? तो बच्चों अगर जैसा आपका सिलेबस दिया उसके हिसाब से तो ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं अच्छे वाले, ठीक है। और नहीं दिया है सिलेबस के हिसाब से नहीं देगा तो फिर तो फिर भी पूछ लेगा, लाइन लुई नहीं पूछेगा बैठ के। क्लियर है, समझ में आ रही बात? चलिए next, the angle between the isometric axis is, isometric axis के बीच में एंगल कितना होता है बच्चों? बता दिया था मैंने ख्याल से, मैंने हम्म ये तो बता दिया था मैंने शायद, है ना, the angle between the isometric axis. चलो नहीं भी बताया था तो आंसर बता दो, कोई बात नहीं, नहीं भी बताया तो आप लोग आंसर बता दीजिए। The angle between the isometric axis is, कितना एंगल होगा बच्चों आइसोमेट्रिक एक्सिस के बीच में? हम्म, that will be 120 degree, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। चलो next question, an engineering is, sorry engineering नहीं है वो, अंडा है। An egg is placed vertical to the horizontal plane, एक एग को हमने हॉरिजॉन्टल प्लेन पे वर्टिकल रखा है, तो टॉप व्यू क्या दिखाई देगा? टॉप व्यू क्या दिखाई देगा बच्चों? एक अंडा जिसको हमने ऐसे रखा है हॉरिजॉन्टल प्लेन पे वर्टिकल रखा है, मतलब ऐसे रखा है, तो टॉप व्यू क्या दिखाई देगा आपको? अब बताओ, कंफ्यूजिंग हो जाता है ये। टॉप व्यू क्या दिखाई देगा आपको?
कितना और क्वेश्चन है बच्चों? हम ये अभी 70 क्वेश्चन कर चुके हैं, 70 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। नाउ 30 क्वेश्चन बचे हैं बस रोज वाले। अब रोज वाले क्वेश्चन बचे हैं जो रोज एक घंटा लगता ही हमें, कोई दिक्कत नहीं है, 50 मिनट्स में करेंगे खत्म फटाफट। बट आप लोग बने रहे और आंसर करते रहे। देखो वैल्यू गिरती जा रही है बच्चों की, ठीक है ना, ऐसा ना करो। सिलेक्शन लेना है तो थोड़ा सा तो सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। हम खाना सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तुम समय सेक्रीफाइस करो। चलो बताओ बताओ क्या दिखाई देगा? सर्कल दिखाई देगा। अब देखो कंफ्यूज जाएंगे बच्चे, कई बच्चे ओवल भी आंसर कर सकते हैं यहाँ पे, कईयों के दिमाग में ओवल भी आंसर आएगा कि सर ओवल क्यों नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल आंसर क्या रहेगा बच्चों? That will be circle ही रहेगा, ठीक है। ओवल होगा इसका फ्रंट व्यू, ओवल होगी शेप इसकी फ्रंट व्यू की, टॉप व्यू इसका हमें क्या दिखाई देगा? सर्कल ही दिखाई देगा। टॉप व्यू हमें इसका सर्कल ही दिखाई देगा, और स्फीयर तो बिल्कुल मत कर देना आंसर, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट, हाँ ओवल साइड व्यू भी आएगा, फ्रंट व्यू भी आएगा, front view side view oval ही आएगा, ठीक है। A square pyramid is resting on a vertical plane with base parallel to vertical plane, with base parallel to vertical plane. अब लिटा हुआ रखा है, the side view will be, अब बताओ बच्चों, अब स्क्वायर पिरामिड, आपको पिरामिड सारे दिखा दूंगा मैं अलग से फिगर में, ठीक है ना, वो कोई दिक्कत नहीं है, वो मैं अभी दिखा दूंगा, मतलब आपके अलग से सेशन में, क्योंकि मैं वो नहीं कर पाया क्वेश्चन बनाने के चक्कर में, शेप नहीं बना वो कर पाया ऐड इसमें, लेकिन मुझे कर देनी चाहिए थी, ईजी हो जाता आप लोगों के लिए, क्योंकि पिरामिड देखना ही अपने आप में थोड़ा इमेजिन करना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। पर स्क्वायर पिरामिड में तो इतनी समस्या नहीं है ना, स्क्वायर पिरामिड तो कर लोगे मेरे ख्याल से। स्क्वायर पिरामिड मतलब हो गया जैसे स्क्वायर बेस हो गया, तो बस इसको ऐसे मिला दो, that is a square pyramid, square base के साथ स्क्वायर पिरामिड। अब इसको हमने लिटा लिटा के रख दिया है, तो बताइए आपको साइड व्यू क्या दिखाई देगा, जल्दी बताएं, बताएं बच्चों, ठीक है। A square pyramid is resting on a vertical plane with base parallel to the vertical plane, तो base parallel to the vertical plane मतलब ऐसा लिटा के रखना है। तो अब आपको बता रहा है the side view will be, side view आपको क्या दिखाई देगा बच्चों, क्या ट्राइंगल दिखाई देगा या पॉलीगन विद फोर साइड या स्क्वायर या पॉलीगन? तो देखो जो बिल्कुल नहीं दिखाई देगा वो क्या है, वो हमें ये तो कोई मतलब ही नहीं है। तो ऑब्वियस बात है साइड व्यू हमें हमेशा क्या दिखाई देगा इसमें, सिर्फ सिर्फ पॉलीगन से भी मतलब नहीं, चार साइड का क्या, चार साइड लिखने का कोई लेना देना ही नहीं है। Triangle is the correct answer. Next, A triangular prism is placed in projection plane such that the square surface is parallel to the horizontal plane. The top view, front view will be. तो देखो मेरे को साफ समझ में आ रहा है कि आप प्रिज्म में ये प्रिज्म को लेके ही सिर्फ कंफ्यूज हो रहे होंगे बस, और कुछ नहीं है ना, बट कोई बात नहीं, ठीक है। ट्रायंगुलर प्रिज्म इज प्लेस्ड, ये वही वाला क्वेश्चन आ गया, square surface is parallel to the triangular. चलो ये क्वेश्चन तो मैंने खैर बता, अच्छा ये तो हो गया ना, सेम क्वेश्चन तो था वो, हो गया था ना ये क्वेश्चन, ये तो सेम क्वेश्चन है। अब पेंटागोनल प्रिज्म बच्चों, लो अब बचा कुचा ये आ गया, सारे प्रिज्म डाल रखे हैं मैंने इसमें, तो आंसर याद रख लो फिलहाल, ठीक है। जब शेप देखोगे तो थोड़ा सा और आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अब पेंटागोनल प्रिज्म मतलब नीचे पेंटागन बनाओ और ऊपर तक ले जाओ उसे, ठीक है। अब पेंटागोनल प्रिज्म क्या हो जाएगा, पेंटागोनल प्रिज्म क्या हो जाएगा, नीचे पेंटागन बनाओ, एक दो तीन चार और पांच, अब इसको पूरा पूरा ऊपर ले जाओ, ये पेंटागोनल प्रिज्म हो जाएगा इस टाइप से, ये पूरा पूरा ऐसे ही, ये पेंटागोनल प्रिज्म हो जाएगा आपका। अब पेंटागोनल प्रिज्म आपका है, is place the axis perpendicular to the horizontal plane, तो वर्टिकल रखा है, top view will be, top view आपको क्या दिखाई देगा and front view, top view क्या दिखाई देगा, फ्रंट व्यू क्या दिखाई देगा। देखो सिंपल सा ये क्वेश्चन भी, कोई टफ नहीं है, अगर ध्यान से देखोगे तो कोई टफ नहीं है आपका, ठीक है ना, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या दिखाई देगा भाई, टॉप व्यू आपको पेंटागन ही दिखाई देगा, है ना, तो टॉप व्यू आपको पेंटागन ही दिखाई देगा, तो ये दो तो कट गए, और फ्रंट व्यू आपको रेक्टेंगल दिखाई देगा, सीधे सी बात है, तो ट्रायंगल का तो कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पे, तो A will be the correct answer, A will be the correct answer, बिल्कुल सही। A regular rhombic bipyramid is placed in projection plane such that one of its longest diagonal is perpendicular to the vertical plane of the front. अब बताओ बच्चों, rhombic bipyramid, <laughs> तुम भी कह रहे होंगे कि कहीं फंसा दिया सबने पिरामिड में, लेकिन थोड़ा सा टफ भी लेके चलना पड़ेगा ना कि बाई चांस अगर ये पिरामिड विरामिड पे क्वेश्चन आ जाए तो कम से कम हमें आंसर तो पता हो। चलो पिरामिड विरामिड देखने के तो कई दिन है, ठीक है ना। अब रोम्बिक पिरामिड और ऊपर से बाई पिरामिड क्या होता है, देखो अब रोम्बस आप लोग जानते हो, दिस इज द रोम्बस, ये रोम्बस हो गया आपका। अब रोम्बस का बाय पिरामिड क्या हुआ, पहले एक साइड अगर मिलेगा ऐसे तो दैट इज कॉल्ड पिरामिड बच्चों, और दोनों साइड मिलेगा तो ये बाय पिरामिड। अब याद आ रहा है कोहिनूर, ये रोम्बिक बाय पिरामिड हो गया बच्चों। अब ये रोम्बिक बाय पिरामिड हो गया। अब देखो, अब मजेदार, A regular rhombic bipyramid is placed in projection plane such that one of its longest diagonal, कौन सा longest diagonal है, ये वाला, is perpendicular to the vertical plane, ऐसे लेटा दिया अब, ठीक है। The front view will be, अब बताओ बच्चों फ्रंट व्यू आपको क्या दिखाई देगा, <laughs> फ्रंट व्यू आपको यहाँ पे क्या दिखाई देगा, कुछ ना समझ में आए तो आंसर बता दीजिएगा, क्योंकि ठीक है ना, फ्रंट व्यू आपको क्या दिखाई देगा। अब देखो फ्रंट व्यू ये, अब आपने ऐसे लिटा दिया ना, अब ये रोम्बस है, रोम्बस का ये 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 व्यू है, और इधर से ये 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 व्यू है। अब आप यहां से फ्रंट व्यू देख रहे हो तो आपको रोम्बस ही दिखाई देगा बच्चों, और क्या दिखाई देना है, ये आपको सामने से रोम्बस ही दिखाई देगा बस। अच्छा वो फ्रंट व्यू पूछा उसने, ऊपर से कुछ पूछ लेता तो लिख भी नहीं पाते हैं क्या दिखाई दे रहा है। कुछ चीजें जीवन में ऐसी दिख जाती हैं जो बताना मुश्किल हो जाता है कि हमने क्या देख लिया आज। तो ये ऊपर इसका टॉप व्यू अगर देखने को बोलोगे तो कुछ ऐसी शेप दिखाई देगी जिसको आप समझा भी नहीं पाओगे, ठीक है। तो रोम्बस दिखाई देगा, सिंपल है, क्लियर है, very good. Next question, What do hidden lines in orthographic projections denote? जो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में बच्चों हिडन लाइंस होती हैं वो क्या डिनोट करती हैं? Change of plane, position, cut, centre of circle. तो बच्चों हमने पहले ही बात कर ली थी, उसी तरीके से पूछा था, but you all know that that is a holes, है ना, स्लॉट, होल्स कोई भी हैं तो वो हिडन प्लेसेस को दिखाई देती है। तो साफ साफ है, A will be the correct answer, A will be the correct answer. <laughs> हाँ <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बच्चों ने कहा है रोम्बो बाय पिरामिड काजू कतली की तरह दिखाई देगा, इसका मतलब तुम्हें भूख लग गई है तुम्हें भी। वेरी गुड, चलिए <laughs> टॉप यू ऑफ काजू कतली। चलो यार, चलो बहुत बढ़िया, ऐसे ही मजे लेके बच्चों बस पढ़ते रहो, ठीक है, पढ़ाई से नाराज और दुखी नहीं होना है। Which of the following lines are used to show that the object is cut and then viewed? Object is cut and uh, which of the following lines are used to show that the object is cut and then viewed? अब ऑब्वियसली बात है, सेक्शन लाइन की बात हो रही है। जब हम, अ, कट करते हैं किसी पे और उसे शो करते हैं तो हम किस तरह की लाइन का प्रयोग करते हैं, बताएँ किस तरह की लाइन का हम प्रयोग करते हैं, पता है बच्चों। ये भी अच्छा ही क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है और पूछे गए हैं ऐसे क्वेश्चन पहले भी, ठीक है ना। किस तरह की लाइन का हम प्रयोग करते हैं, जल्दी बताओ, ऑप्शन में से देख के बताओ। लाइन का चार्ट तो बच्चों जरूर पढ़ के जाना, मैंने पहले भी करा रखा है, लाइन का चार्ट पढ़ के चलिएगा, ठीक है। बताएं यहाँ पे विच क्या है आपका, object is cut, object is cut and view. Hmm, कौन सी लाइन आएगी आपकी, that is called your, obvious बात है, कट सेक्शन करोगे तो किससे दिखाओगे, हैचिंग लाइन से, बिल्कुल। सी कैसे हो सकता है भाई, सेंटर लाइन में सी थोड़ी ना आएगा, D is the correct answer. Hatching line cut करोगे किसी भी सेक्शन को तो ऐसे ही तो दिखाओगे। टरबाइन बनाते हो आप ये वाला डायग्राम अपने हाइड्रोलिक मशीन में, तो क्या दिखाते हो, ये सेक्शन को ऐसे दिखाते हो ना कि ये हमारा कटिंग सेक्शन है, हैचिंग करके। बताओ बच्चों, from the below figure what is the name of this line. ये पेपर में आपके आरआरबी में भी पूछा गया था। ये एक्स लाइन आपकी क्या शो कर रही है, सबको पता है बच्चों, ये एक्स लाइन क्या शो कर रही है, क्या ये आउटलाइन दिखा रही है, क्या ये सेक्शन लाइन है, हिडन लाइन है कि हैचिंग है? तो हैचिंग है नहीं है, ठीक है ना, ये आउटलाइन है नहीं है, तो क्या लाइन है ये? ये लाइन हमारी हिडन लाइन है, बिल्कुल सही है। हिडन लाइन सबसे ज्यादा पूछी गई है पेपरों में, ठीक है। अमोंग द लाइन, ये अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, सिंपल है कि among the following which of the representation is wrong. ये डायमेंशन रिप्रेजेंटेशन अगर हम कर रहे हैं, इनमें से कौन सी गलत है बच्चों? अब इसमें बच्चे मारे जाते हैं कई बार, ये गलत कैसे बताएं, हमें सही नहीं पता जब, ठीक है ना। तो बताइए इनमें से कौन सी जो है वो गलत है, रॉन्ग बतानी है आपको। तो देखिए ये सही है बच्चों, देखिए आपने, ये सही है, ये सही है, बट ये जो है डैश डैश ऐसे perpendicular cross line, that is completely wrong. बच्चे सी और डी आंसर कर रहे हैं या पहले वाले का कर रहे हैं, ठीक है। ये डायमेंशन लाइन से बच्चों, ठीक है ना।
ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। एक हमारी डैश डैश कोई एक हो सकती है, एक ब्रॉड हो सकती है, दोनों ब्रॉड हो सकती है, लेकिन दोनों में से दोनों ही यहाँ पे डैश डैश लाइंस आपस में मीट नहीं करती हैं कहीं पर भी। ठीक है, next, which type of line is used to join the dimension line and the curve that needs to be dimensioned. अब बताओ बच्चों, which type of line used to join the dimension line and the curve that needs to be dimensioned. ऐसा कोई कर्व जिसको आपको डायमेंशन करना हो उसको हम किस लाइन से शो करेंगे। अब जैसे बच्चों आप सबको पता है कि अगर हम लोग जो है वो कोई ऐसा कर्व है हमारे उसमें तो हम लोग कैसे शो करते हैं, दैट इज अ लीडर, है ना, लीडर लाइन से, दैट इज अ, इस तरह से लीडर से हम लोग शो करते हैं, which is called leader line, which is called leader line. Clear है? बिल्कुल बिल्कुल, अ, सुशांता अदक जी बिल्कुल लेके आएँगे, उसके लिए भी सेशन। सब पेपरों के लिए लाना है बच्चों मुझे, लेकिन आएँगे हमेशा पेपरों से वही पाँच छः दिन पहले, ठीक है ना, तभी उसका फायदा भी है। दो दिन पहले नहीं, कम से कम हफ्ते भर, ठीक है। Next question, the value of the ratio of isometric length to true length is, ये बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The value of ratio of isometric length to true length. अब किसी बॉडी की, जैसे हम बोलते हैं आइसोमेट्रिक हम किसमें बनाते हैं बच्चों, थर्टी डिग्री में बनाते हैं, ठीक है। तो अब बताओ बच्चों आप, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी मुझे लगता है कि पूरा पूरा आने लायक क्वेश्चन है। बताओ यहाँ पे कि हमारा ratio of isometric length to true length का रेशियो क्या कहलाएगा बच्चों। Isometric length to true length का रेशियो जो है वो हमारा क्या कहलाएगा, कितना कहलाएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंगल के हिसाब से निकाल सकते हो, वैसे तो याद रख लेना इसे आने वाले दिनों के लिए तो, ठीक है ना, आने वाले दिनों के लिए तो याद ही रख लेना, ठीक है, कि वो रेशियो कितना होता है। दैट विल बी ऑलवेज याद रखेगा जीरो पॉइंट एट वन फाइव होता है, दैट विल बी जीरो पॉइंट एट वन फाइव। तो आने वाले दिनों के लिए इसे याद रख लेना। कोई बताएगा कैसे आता है ये? हाँ हाँ, तीस जुलाई को पेपर है बच्चे, तो अभी वही मैंने बोला ना, बीस के बाद जैसे ये वाला होगा उसके बाद। अब एक साथ दो दो सेशन कैसे चलेंगे ना, बनाना तो मैंने ही है। बताएँ बच्चों ये जीरो पॉइंट एट वन फाइव कैसे आता है, ये तो बताएँ कैसे आता है। True length और actual length, that is cos thirty और कॉस फोर्टी फाइव, बिल्कुल सही। साइन थर्टी साइन फोर्टी फाइव नहीं बच्चे, cos thirty cos forty five, cos forty five cos thirty. एक सेकंड ना, चलो ठीक है, तो ये याद रख लीजिएगा पॉइंट एट वन फाइव, इसको बहुत इंपॉर्टेंटली यूज होगा ये कई जगह पे, ठीक है। चलो, the lines parallel to the isometric axis are called. बच्चों जो लाइंस आइसोमेट्रिक एक्सिस के पैरेलल होती है उसे हम क्या कहते हैं? Parallel lines, auxiliary lines, oximetric, isometric sorry, या oblique. Parallel lines parallel to the isometric axis की बात कर रहा बच्चों, that is called isometric lines, ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। The planes parallel to any of the two isometric lines are called. जो प्लेन आइसोमेट्रिक लाइंस के पैरेलल होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो ऑब्वियस बात है बच्चों, वो प्लेन हमारा क्या कहलाएगा? आइसोमेट्रिक प्लेन ही कहलाएगा। ये सब फर्जी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। फर्जी से मतलब मेरा है कि कोई भी आंसर कर देगा, जो नहीं भी पढ़ के जाएगा उसे कुछ नहीं मिलेगा तो यही आंसर कर देगा, ठीक है ना, इसीलिए। Next question, the isometric view of a cube is drawn, the angle between the edges of a cube and horizontal will be. बताओ बच्चों, एजेस ऑफ अ क्यूब और हॉरिजॉन्टल के बीच में कितना एंगल होगा बच्चों? तो अब आप एंगल बता सकते हो आइसोमेट्रिक का, हॉरिजॉन्टल के साथ कितना एंगल बनता है। तो क्यूब आप बना रहे हैं तो that angle will be thirty degree, that angle will be thirty degree, है ना, इसी पे बनेगा आपका। Next question, isometric view of a cube is drawn, the angle between the edges of a cube and vertical will be. Isometric view of a cube is drawn, the angle between the edges of a cube and the vertical will be. अब उसके साथ बताओ वर्टिकल के साथ एंगल क्या बनाएगा ये, बताओ इसके साथ एंगल क्या बनाएगा ये? Isometric view of a cube is drawn, the angle between the edges of a cube and the horizontal, horizontal vertical will be. Vertical के साथ क्या एंगल बनाएगा बच्चों? जल्दी बताओ जल्दी। बस सीधी सी बात है ना, ये इसके साथ इसने हॉरिजॉन्टल के साथ ये हमने खींचा, ये थर्टी बना रहा है, ये वर्टिकल है, वर्टिकल के साथ क्या बनाएगा आपके सिक्सटी बनाएगा। इसीलिए कई बच्चे सिक्सटी भी याद कर लेते हैं, लेकिन सिक्सटी सही नहीं है याद करना, ठीक है ना। इसके साथ थर्टी है तो इसके साथ सिक्सटी, ये तो नाइन्टी है ना, तो सीधा सीधा आंसर सिक्सटी डिग्री। तो सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए पूछा हुआ है वो, ताकि आप इस पे ध्यान ना दें वर्टिकल पे, और जो आंसर आपको याद है वो तो अभी मैंने एक के बाद एक पूछे तो आसाना बताना आसान हो गया, लेकिन जो बच्चों को याद नहीं रहता वो सीधा ये आंसर कर देते हैं, ठीक है। और बिटवीन दी एजेस पूछेगा, जैसे मैंने आपको बताया था कि एजेस के बीच में कितना, तो ये एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ बीस ये है। तो तीन तरह की चीजें याद रखो, तीस degree with horizontal, साठ डिग्री विद वर्टिकल, और आपस में एजेस के बीच में कितना एंगल है एक सौ बीस डिग्री। ये सब चीजें याद रखनी है। क्लियर है? Very good. Next question, isometric view of the cube is drawn and the faces of the cube as seen are seen as. Isometric view of cube drawn and the faces of the cube are seen as. Faces कैसे दिखाई देंगे आपको? स्क्वायर दिखाई देते हैं, रेक्टेंगल। तो बच्चों फेसेस कैसे, फेसेस देखो सब ऐसे हैं, तो ये क्या होता है? ये स्क्वायर है, रेक्टेंगल है कि पैरेललोग्राम है? बताओ, बता दो आसानी से। अब ये आपको फेसेस कैसे दिखाई दे रहे हैं, स्क्वायर, रेक्टेंगल या पैरेललोग्राम दिखाई दे रहे हैं? तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों, क्या दिखाई दे रहे हैं?
बताओ बताओ, पैरेललोग्राम बोल देंगे बच्चे जहां तक मुझे उम्मीद है। स्क्वायर दिखाई दे रहे हैं, क्या दिखाई दे रहे हैं? पैरेललोग्राम। सबके <laughs> अलग अलग आंसर। देखो पैरेललोग्राम शुरू हो गया, मैंने पैरेललोग्राम पे थोड़ा रुक के बोला तो सब पैरेललोग्राम मान गए। ये पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम में ये नहीं होता बच्चे, पैरेललोग्राम में ये नहीं होता, ठीक है ना। दैट शोन बाय, हमें क्यूब दिखाना है तो cube will show, that is called rhombus. ये हमें रोम्बस दिखाई देंगे, ये हमें क्या दिखाई देंगे? रोम्बस दिखाई देंगे, ठीक है। पैरेललोग्राम नहीं, पैरेललोग्राम के लिए ये लाइन पैरेलल और ये ऐसे होती है एंगल पे, ठीक है ना। नेक्स्ट, मैच द डायमेंशन बच्चों। चलो ये तो आसान हो गया, डायमेंशन मैच करो बच्चों। डायमेंशन लाइंस अगर आपकी हैं तो कैसी होंगी, एक्सटेंशन और प्रोजेक्शन लाइन होगी तो कैसी होगी, मार्जिन लाइन कैसी होगी, आउटलाइन कैसी होगी, जल्दी बताओ। मैचअप करिए, मैचअप करिए, आपकी कौन सी लाइन जो है वो किस तरह की होंगी, मैच करें बच्चों, बताएं। सबसे पहले मैच द फॉलोइंग, यहां सबसे पहले, हाँ अरे सिंपल सा, किसको कंफ्यूजन हो रहा है पैरेललोग्राम में? पैरेललोग्राम का तो मतलब सीधा हो गया ना कि दो साइड सेम और दो साइड सेम, लेकिन क्यूब है ना, वो क्यूब है तो चारों साइड इक्वल होगी ना, चारों साइड इक्वल होगी तो पैरेललोग्राम कैसे दिखेगा? रोम्बस ही दिखेगा ना, रोम्बस की चारों साइड बराबर होती है, पैरेललोग्राम की थोड़ी ना होती है। चलो यहाँ पे बच्चों लाइनें मैच करो, डायमेंशन लाइन, कंटिन्यूस थिक। अब देखो continuous thick line, thick line तो थिक लाइन है बच्चों, तो प्रोजेक्शन लाइन तो होगी नहीं वो। प्रोजेक्शन लाइन कैसी होती है? थिन लाइंस होती है, वेरी थिन। तो continuous thin line, continuous thin line, continuous thick line. अच्छा थिन और थिक ही है यहाँ दिया हुआ, ये कैसा दिया हुआ, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, एक ही जैसा है, चलो कोई बात नहीं। अच्छा बच्चा कह रहा है आगे से हट जाओ बस, मैं अपना आप कर लूंगा, ठीक है ठीक है। तो देखो इतना पता है हमें कि हमारे पास जो है, थोड़ा सा मुझे गड़बड़ लग रहा है कंटिन्यूस कंटिन्यूस, चलो खैर कंटिन्यूस हमारी जो थिन लाइन होती हैं वो हमारी डायमेंशन लाइन भी जाती हैं, तो ये हमारा इधर भी मैच करेगा, ठीक है। एक्सटेंशन और प्रोजेक्शन लाइन जो होती हैं वो भी हमारी थिन लाइन्स में जाती हैं, तो ये हमारा इधर मैच करेगा, थिन लाइन थिन लाइन बोल दो। और फर्स्ट का फोर्थ भी बोलोगे तो क्या फर्क पड़ता है कि ऑप्शन के हिसाब से फर्स्ट का फोर्थ भी ऑप्शन है, फर्स्ट का सेकंड भी ऑप्शन है, दोनों ही हो सकते हैं जब दोनों ही वही दिया है, ठीक है। मार्जिन लाइन्स हमारी जो होती हैं वो हमारी किस में आएंगी, वो हमारी आ जाएंगी दैट इज योर हमारा first dimension line, continuous thin line, first का इसको ऐसे बोल दो, फर्स्ट का सेकंड हो गया, और सेकंड का हमारा हो गया that is called your second का एक्सटेंशन प्रोजेक्शन लाइन फोर्थ हो गया। तो बच्चों आंसर तो यहीं से मिल जा रहा है वैसे, first second fourth C match कर रहा है, फर्स्ट का सेकंड, सेकंड का फोर्थ, और थर्ड का हमारा जो है वो फिर हमारी थिकी लाइन ही बची। अब थिक लाइन में ये भी ले लो वो भी ले लो, बात एक ही है। तो ये तो खैर ऑप्शन बढ़िया, मतलब वो अच्छी नहीं, ऑप्शन उतने अच्छे नहीं थे, मुझे उस टाइम थोड़ा वैरायटी लगी, बट चलो कोई बात नहीं, ठीक है, सिंपल है। इनिशियल वर्क एंड कंस्ट्रक्शन, ये बच्चे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इनिशियल वर्क जो हम करते हैं और कंस्ट्रक्शन लाइन करते हैं वो इनमें से किस पेंसिल का यूज करके करते हैं, ठीक है, इनमें से किस पेंसिल का यूज करके हम लोग कंस्ट्रक्शन लाइंस को ड्रॉ करते हैं, जल्दी बताएं, ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। इनिशियल वर्क और कंस्ट्रक्शन लाइन जो होती है वो किस पेंसिल को ड्रॉ करके होती है, ठीक है। इनिशियल वर्क तो याद रखिए बच्चों, इनिशियल वर्क के लिए हम लोग यूज करते हैं एच पेंसिल, इनिशियल वर्क के लिए हम लोग यूज करते हैं एच पेंसिल। इनिशियल वर्क और कंस्ट्रक्शन वर्क जो होता है, क्योंकि लाइट चाहिए होती है तो एच पेंसिल यूज होती है, लेकिन लाइट का मतलब ये नहीं है कि फोर एच यूज करेंगे, ठीक है ना, समझ आ रही बात, ठीक है। फोर एच हमारी यूज होती है सेंटर लाइन से जनरली और सेक्शन लाइन के लिए, ठीक है, समझ आ रही बात। टू एच हम लोग यूज करते हैं हमारी आउटलाइन के लिए और डॉटेड लाइन के लिए, ठीक है, कुछ इस तरह से। और थ्री एच फोर एच का लगभग लगभग एक ही जैसा फंक्शन है, तो याद रखिए, तो हम लोग यहाँ पे एच लाइन का यूज कर लेंगे, ठीक है। फोर एच बहुत ज़्यादा वो हो जाती है, हैचिंग टू एच से, हाँ ये भी वैसे तो क्वेश्चन आने के चांसेस कम ही है लाइंस के ऊपर, बट फिर भी थोड़ा बहुत मैंने ले लिए क्योंकि सिलेबस के हिसाब से अगर देखें तो एनएचपीसी में तो नहीं है, पर और पेपरों में आ सकता है। क्लियर है। Medium thickness line group of two M M are not used for, तो medium thickness line group of two M M are not use for outlines, dotted lines. तो बच्चों मीडियम ग्रुप अगर टू एम एम की लाइन हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग जो है वो कौन सी लाइन का प्रयोग करेंगे, आउटलाइन का, डॉटेड लाइन का, ठीक है, आउटलाइन का, डॉटेड लाइन का, या फिर हमारी कटिंग प्लेन लाइन का या डायमेंशन लाइन का। तो याद रखिएगा that is medium thickness, medium है लाइन ग्रुप ऑफ टू एम एम, तो ये हमारी यूज होती है डायमेंशन लाइंस में, ये हमारी यूज होती है डायमेंशन, बिल्कुल सही, ठीक है ना, ये हमारी यूज होती है डायमेंशन लाइन में। चलिए बच्चों अब है हमारे लास्ट टेन क्वेश्चंस बच्चों, टेन इलेवन क्वेश्चंस बचे हैं, ठीक है, आराम से आंसर करिए, खत्म होने वाला है आपका सेशन, ठीक है। दस ग्यारह क्वेश्चन है और ये हैं हमारे प्रॉपर प्रोजेक्शन वाले क्वेश्चन, तो थोड़े व्यू बढ़ाने पड़ेंगे आपको, क्लियर है।
ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा देख के इसमें बताना है आपको, क्योंकि इसके भी चांसेस हैं कि प्रोजेक्शन के ऊपर क्वेश्चन आने हैं तो इनके भी आ सकते हैं। ठीक है, चलिए। अच्छा, पीछे कुछ मैंने कंफ्यूजन किया गया, नॉट यूज फॉर, चलो ये तो मैं सिंपल आपको रटा रटाया आंसर बता दिया, नॉट यूज फॉर भी है तो आंसर तो सेम ही सही बताया मैंने, बट कंसेप्ट अपने दिमाग से याद रख लीजिएगा, नॉट यूज्ड है, ठीक है, not use for, that is called dimension line. Dimension lines के लिए हम लोग दो एम एम की नहीं, अच्छा वो ज़्यादा एम एम होता है ना, नहीं यूज करते, ठीक है, नॉट पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। आंसर मैंने आपको सही बताया, वो <clears throat> आंसर चेंज नहीं है, ठीक है, बस नॉट नहीं बोला है मैंने, ठीक है, ठीक है, थैंक्स पीयूष नोट कराने के लिए। चलिए आइडेंटिफाई द टॉप, मैं आगे से हट जाता हूं, आप आइडेंटिफाई करें। इसका आपको पूछ रहा है आइडेंटिफाई द टॉप व्यू, ये ऑप्शन यही है, ए बी सी डी। अब मैं आपको सिंपल पूछ रहा हूं, identify the top view of below isometric view, जो आपको आइसोमेट्रिक व्यू दिया है इसका टॉप व्यू बताइए बच्चों कौन सा होगा। अब इसका टॉप व्यू आपको बताना है कौन सा होगा। चलिए चलिए बहुत आसानी से बता सकते हो बच्चों, कोई समस्या नहीं है इसका आंसर बताने में, बहुत आसानी से। जल्दी बताओ। अब आपके नज़र जो है वो देखने को मिलेगी कि क्या आपकी नज़र कहती है, कितना सही आप जज कर पाते हैं। बताएं बच्चों, टॉप व्यू बताना है, टॉप व्यू, टॉप व्यू तो ऑब्वियस ही बात है, टॉप व्यू में आपको दिख रहा है बच्चों, एक स्ट्रिप दूसरी पट्टी, दो पट्टी वाला कौन सा है यहाँ पे, ये भी नहीं है, है ना, ये भी नहीं है, ये है। That is the correct answer. कोई दिक्कत नहीं किसी को भी आंसर बताने में, डी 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 सबका सही है, सबका सही है, very good very good. Next question, चलो अगला बताओ, identify the side view of the below isometric view. इस आइसोमेट्रिक व्यू का साइड व्यू बताइए बच्चों, ये आखिरी दस क्वेश्चन है बस, ध्यान से, सबके सही होने चाहिए ये कम से कम, फिर मैं समझूंगा कि कम से कम आपको ईडी की जरूरत नहीं है। बताओ आइडेंटिफाई साइड व्यू बच्चों, साइड व्यू देखो सामने देखो, साइड व्यू में सबसे मेन चीज क्या है कि साइड, ये देखो ये उसने दिखाया बच्चों एरो, याद रखिए साइड व्यू के चक्कर में गलती मत कर देना, एरो देखना बहुत जरूरी है। एरो का मतलब होता है बच्चे कि आपका देखो टॉप व्यू से एरो का फर्क नहीं पड़ता, साइड व्यू से फर्क पड़ता है। एरो का मतलब होता है कि this is the front view, समझ रहे ना। अब गलती मत करना। अब बताओ आंसर क्या होगा। एरो का मतलब है जहां से एरो दिखा रहा है वो आपका फ्रंट व्यू है। <clears throat> तो अब बताएं आंसर क्या होगा। अब अगर फ्रंट व्यू ये है तो साइड व्यू क्या होगा। चलो चलो करें बच्चों आंसर। अगर फ्रंट व्यू ये है तो साइड व्यू क्या होगा। तो बच्चों अब देखो फ्रंट व्यू ये है तो साइड व्यू क्या होगा, ये होगा, साइड व्यू ये होगा, ये वाला। अब यहां से क्या दिखाई दे रहा है, क्योंकि ज्यादातर बच्चे तो साइड व्यू इसको आंसर कर देते हैं, मेरे ख्याल से करा भी होगा बच्चों ने, इसको आंसर कर दिया होगा, है ना। ये फ्रंट व्यू है बच्चों, देखो ये साफ दिख रहा है, ये पट्टी ऐसे करके ये टॉप व्यू है, ये फ्रंट व्यू है क्योंकि एरो जिधर है, जिधर एरो होता है वो फ्रंट व्यू होता है। और ये सामने वाला क्या है बच्चे, ये वाला हमारा क्या है, that is this side view. और ये क्या है, ये बैक व्यू है, ये बैक, ये बैक व्यू कह रहा हूं मैं, सॉरी, ये लेफ्ट साइड व्यू है, दूसरी साइड का व्यू है। एक साइड का व्यू ये है तो दूसरी साइड का व्यू ये है, तो ये भी साइड व्यू है, ये पीछे हिडन दिख रहा है ना जिसमें ये, तो हमारा आंसर क्या होगा, that is the side view, simple, C is the correct answer. Clear है? ये भी, ये साइड व्यू नहीं होगा वैसे क्योंकि ये भी ऐसा वर्टिकली होना चाहिए ना, ये भी नहीं होगा, बस ये this is the answer. Clear है, समझ गए बच्चों? एरो कैसे पता फ्रंट है, एरो कैसे पता फ्रंट है? अरे बेटा वो सिखाया जाता है ईडी में कि जिधर को एरो बनाया जाता है फ्रंट को अपनी आइसोमेट्रिक व्यू में, कोई भी आइसोमेट्रिक व्यू अगर बनाते हैं तो उस आइसोमेट्रिक व्यू में एरो के द्वारा ही बताया जाता है कि फ्रंट मतलब ऑब्जर्वर कहाँ खड़ा है, ये बताया जाता है। फ्रंट तो आप इसको भी बोल सकते हो, ठीक है ना, फ्रंट इस, इसको भी बोल सकते हो, लेकिन आपका ऑब्जर्वर यहां खड़ा है तो यहां से दिखाओगे एरो, इसलिए। क्लियर है? किसी चीज का फ्रंट क्या है, किसी चीज का फ्रंट वही है जैसा आपको यूज करना है, जैसा आप देखेंगे वैसे ही तो फ्रंट बोलेंगे उसे। क्लियर है? Now isometric view of a rhombus will become, isometric view of a rhombus, rhombus का आइसोमेट्रिक, देखो बच्चों अभी तक क्यूब का तो आपने देखा है ना, क्यूब का तो आपने बार बार देखा, अब वो पूछ रहा है कि रोम्बस का आइसोमेट्रिक व्यू क्या होगा, जल्दी बताओ। ये भी अच्छा क्वेश्चन हो जाता है। समझ में आ गई ना बात? वेरी गुड वेरी गुड। बताएं बच्चों रोम्बस का आइसोमेट्रिक व्यू क्या होगा, जल्दी बताओ क्या होगा। अब, अब आप उल्टा बोल सकते हो, isometric view of a rhombus will become, अब वो वहां पे खींचेगा तो that will become rhombus, rectangle, square या पैरेललोग्राम। अब देखो मैक्सिमम बच्चे यहां पे मुझे उम्मीद पूरी है कि गलत ही करेंगे, बट फिर भी आंसर सब लोग दे दो पता चलेगा। पता नहीं, ये अच्छा आंसर लगा मुझे, क्या और क्या नहीं पता, नहीं पता सीधा सा ये ज्यादा अच्छा आंसर लगा मुझे, ठीक है ना। तो याद रखिए बच्चों, isometric view of a rhombus जो बोलेंगे, ये स्क्वायर, स्क्वायर बोल रहे हैं, आइसोमेट्रिक व्यू पूछ रहा है रोम्बस का, आपको पता है <clears throat> that will become क्या बनेगा, वो कुछ ऐसा बन जाएगा ना, isometric view of rhombus that will become, वो कुछ ऐसा बन जाएगा, वो बनेगा आपका पैरेललोग्राम की तरह, वो बनेगा आपका पैरेललोग्राम की तरह, वो दिखेगा आपका पैरेललोग्राम की तरह। हाँ स्क्वायर का रोम्बस है ये तो पता है, लेकिन रोम्बस का जो बनता है वो पैरेललोग्राम की तरह दिखाई देता है अगर उसका आइसोमेट्रिक व्यू देखोगे आप। समझ आ रही बात?
एक सेकंड, फिगर, चलो कोई नहीं, जो भी डाउट होंगे वो सब हम लोग देख लेंगे। प्लीज जिसमें भी डाउट होगा स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि हम लोग उसे फिगर के थ्रू मैं आपको दिखा दूं एक ही छोटे से सेशन में। चलो, identify the front view from the isometric view for, क्योंकि उस वाले क्वेश्चन में भी क्या है ना, रखा कैसे ये थोड़ा सा एक ही कंडीशन पे रहेगा तब जाके, ठीक है। Identify the front view from the isometric view for the following given pyramid. अब देखो बच्चों, आपको सामने एक पिरामिड दिख रहा है, ये देख लो पिरामिड दिख रहा है, इसमें प्लेन भी बने हुए हैं। अब आपको कह रहा है फ्रंट व्यू को आइडेंटिफाई करिए इसके, चलो चलो इसके, इस पिरामिड के फ्रंट व्यू को आइडेंटिफाई करिए बच्चों, इनमें से कौन सा होगा इसका फ्रंट व्यू, पहचाने, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लास्ट में सबके शेप लिखा दिएगा, वो मैं लिखा दूंगा बच्चे, छोड़ना छोड़ना कुछ नहीं है। देखो जो आप शेप इमेजिन नहीं कर पा रहे वो बता दो, मैं सारी शेप दिखा दूंगा। और एक बार देखने वाली बात है, अगर एक बार जैसे मैं आपको प्रिज्म सारे दिखा दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि वो देखी नहीं तो तब तक बड़ा कंफ्यूजन है, जब देख लोगे तो मैं लगा रहे यार हाँ ठीक तो है, सही बात है, बस वाली चीज है, ठीक है। तो identify the front view from the isometric view बच्चों, आइसोमेट्रिक व्यू जो आपको दे रखा है उससे आपको फ्रंट व्यू पहचानना है, गिवन पिरामिड का फ्रंट व्यू क्या होगा, ठीक है ना। और बहुत आसान है पहचानना, कोई मुश्किल नहीं है। आप सिंपल देखो, this is the front plane, ये फ्रंट प्लेन है आपका। तो यहां से आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहां से आपको क्या दिखाई दे रहा है, क्या ये ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, ये ऐसा दिखाई दे रहा है, ये ऐसा, तो ये ऑब्वियस ही बात है बच्चों, ये तो नहीं दिखाई दे रहा फ्रंट व्यू। अब फ्रंट व्यू आपका सामने क्या है, देखो ये है एरो, यहां उसने एरो दिखा रखा है, तो उसके हिसाब से आंसर करना आपके लिए आसान है। करो आंसर, एरो दिखा रखा है बच्चों, आंसर करो। ये इस तरह के क्वेश्चन देखो, टफ क्वेश्चन जो हो सकते हैं वो सिर्फ यही वाले हैं जो आपके प्रोजेक्शन प्लेन बना बना के आपको पूछ सकता है कुछ भी कि ऐसा प्लेन बनाया फिर क्या दिखाई देगा, वैसा प्लेन बनाया, ठीक है। इसमें क्योंकि उसने शेप दे रखी है आपकी, याद रखिएगा, उसने सिलेंडर भी दे रखा है सिलेबस में कि सिलेंडर के व्यू कैसे आएंगे, आ, कोन के कैसे आएंगे, ठीक है, स्लॉट्स कोई कटा हुआ है स्लॉट तो उसके कैसे आएंगे, इसलिए मैंने वो सब ले रखे हैं एग्जाम्पल, टेंशन ना लीजिए, सब अभी आपको देखने को मिलेंगे लास्ट के दस क्वेश्चनों में, ठीक है। तो उसी हिसाब से पूछा हुआ है, तो उसी हिसाब से आपको आंसर जो है वो बताना है, ठीक है। हाँ चलो, क्या पूछ रहे क्वेश्चन <clears throat> बताएं, क्या बताया answer? C, C dotted line होगी कंफर्म, ओके चलो कुछ तो कंफर्म है कि डॉटेड लाइन होगी होगी। अब लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, अब तो टाइम ले सकते हो आप, अब कोई ऐसी समस्या नहीं है कि आपको तुरंत आंसर करने में कोई दिक्कत है।
चलो चलो फ्रंट व्यू पूछा है बच्चों, इसी का अगला क्वेश्चन इसका बैक व्यू भी है। अभी तो आपको सिर्फ फ्रंट व्यू पूछा है, इसी का अगला क्वेश्चन इसका बैक व्यू, टॉप व्यू ये भी पूछ सकता है ना, ठीक है ना। तो सिंपल है बच्चों, देखो पहली बात, अगर मैं इसको फ्रंट कह रहा हूं बच्चों, सामने ये एरो दिया था इसने पहले से यहाँ, तो फ्रंट ये है, तो फ्रंट ये है, तो देखो ये हुआ मेरा चकोर टाइप, तो आंसर ये नहीं हो सकता, आंसर ये नहीं हो सकता, पहली बात। अब बचा आंसर ये और ये, ठीक है। अब इस वाले में अगर मैं देखूं तो मैं सामने वाला व्यू कर रहा हूं बच्चों, अगर मैं बैक व्यू करता पीछे से तो मुझे डॉटेड लाइन दिखाई देती। अब जो बच्चा बोल रहा था कि डॉटेड लाइन कंफर्म आएगी, वो बैक व्यू में है, यहां तो मुझे सारी लाइनें दिखाई देंगी ना, और सारी लाइनें दिखाई देंगी तो this is the front view, this is the front view बच्चों, सामने से मुझे ऐसा दिखाई देगा ये। क्लियर है, सिंपल। अगला क्वेश्चन देखो, अब अगला क्वेश्चन, अब इसी का, अच्छा इसी का मैं वापस कर दूं क्वेश्चन, तो इसी का अगर मैं आपको फ्रंट व्यू ये है, टॉप व्यू कहता, अब टॉप व्यू से आप जो है वो ट्रायंगल देख सकते थे। अब टॉप व्यू से आपको क्या होता, ट्रायंगल दिखाई देता, ठीक है ना। तो अगर मैं आपको टॉप व्यू कहता तो अब टॉप व्यू से आप इसके ट्रायंगल कर सकते हैं। दिस इज इसका टॉप व्यू है, ये इसका टॉप व्यू है, वो फ्रंट व्यू है, ये इसका टॉप व्यू है, ये इसका बैक व्यू है, पीछे का व्यू, ठीक है, और ये इसका बॉटम व्यू कह सकते हो आप, ठीक है। क्लियर है? इधर झुका हुआ है ना ये, वो उधर झुका हुआ है। नेक्स्ट चलिए, identify the side view for the below given pyramid बच्चों। अब ये पिरामिड आपको इसका साइड व्यू बताना। अब देखो एरो यहाँ बना हुआ है, एरो यहाँ बना हुआ है, तो ये फ्रंट व्यू है, इधर से जो आएगा वो फ्रंट व्यू है। अब साइड व्यू इधर से आएगा बच्चों, सामने से। अब सामने से कैसा दिखाई दे रहा है, जैसा दिखाई दे रहा है ना बस वही आंसर, जैसा दिखाई दे रहा है बस वही आंसर है। बना दो फटाफट, बता दो, मतलब आंसर बता दो फटाफट। अब जैसा दिखाई दे रहा है बस वही आंसर है, साइड व्यू वही है जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो जैसा दिखाई दे रहा है that is the only answer. अब देखो सामने से आपको ये थ्री डी तो नहीं दिखाई देगा, ये सीधी लाइन दिखाई देगी, एक दो तीन चार सीधी दिखाई देगी ना, सीधी दिखाई देगी, उसमें एक दो तीन चार लाइन दिखाई देगी। तो देखो सीधी लेकिन चार लाइन नहीं है, सीधी नहीं है इस व्यू में, ठीक है, सीधी लेकिन चार लाइन, बिल्कुल सही बच्चों, this is the side view, यही आपका साइड व्यू है, कोई दिक्कत नहीं आंसर सबका A A, very good very good very good very good, बहुत अच्छे, सबने ए दिया, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, सब लोग ए दे रहे हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, चलो, identify the front view from the below given below. अब देखो गिवन सिलेंडर, अब देखो सिलेंडर का भी आपके कोर्स में, अब इस सिलेंडर का बताइए मुझे फ्रंट, ये मैंने नहीं लिया क्योंकि मेरे को नहीं लगता इसको कुछ समस्या बताने में किसी को, तो इसके मैंने ऑप्शन की इमेजेस नहीं ली है, मेरे हिसाब से हर आदमी बता देगा, है ना। Front view of the cylinder, किसी को समस्या तो नहीं ना सिलेंडर में, ठीक है। तो रेक्टेंगल बॉक्स दिखाई देगा, अब जहां से भी फ्रंट व्यू बोले वो वहां से बना लो आप, हर जगह से, साइड भी होगा तो भी रेक्टेंगल, फ्रंट भी होगा तो भी रेक्टेंगल, सब जगह से रेक्टेंगल ही दिखाई देना है, तो सोचने की जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं, ठीक है। अब देखो ये वाला है, अब ये है बच्चों स्लॉट कटे हुए, ये है स्लॉट कटे हुए, तीर कहाँ है? तीर का क्या करोगे यार, सिलेंडर में तीर तो कहीं से भी डाल लो, तीर एक ही बात है, ठीक है। अब यहाँ देखो बच्चों, ये स्लॉट कटा हुआ है। अभी स्लॉट वाले भी आपके कोर्स में है, आपसे पूछ रहा है फ्रंट व्यू बताइए। फ्रंट व्यू मतलब बताओ बच्चों, सामने से, सामने से स्लॉट कैसा दिखाई देगा? देखो सामने से ऐसा, ये सिलेंडर तो सीधा सीधा दिखाई देगा रेक्टेंगल, और बीच में ऐसा कुछ दिखाई देगा, मतलब जैसा भी एक कर्व है ये, तो कर्व में ऐसा दिखाई देगा, ऐसा लाइन खींचा हुआ, ऐसा ही तो दिखाई देगा, ठीक है। ये कर्व ऐसा और लाइन खींचा हुआ। अब देखो कौन सा फिगर ऐसा, बताओ बताओ बताओ। अब देखो सीधी सी बात, ये होगा क्या? नहीं ना, ये क्या होगा? साइड व्यू। ये होगा क्या? हाँ बिल्कुल, ये होगा फ्रंट व्यू। ये होगा क्या? नहीं बिल्कुल, ये क्या होगा? टॉप व्यू। ये होगा क्या? नहीं, ये क्या होगा? बैक व्यू, पीछे का, ठीक है ना, पीछे का व्यू है, बैक व्यू। समझ में आ गई बच्चों बात? तो आंसर क्या हो गया हमारा? That is front view is this. बताइए कोई समस्या किसी को आ रहा है ना मजा सिंपल क्वेश्चन में, तो मतलब कोई समस्या नहीं आने की है, ठीक है। बिल्कुल मैंने एज पर सिलेबस आपको प्रैक्टिस करवाई है बच्चों, याद रखिए सिलेबस के हिसाब से आप इससे बेहतर प्रैक्टिस आप करके नहीं जा सकते, ठीक है। अब आउट ऑफ सिलेबस आ गया तो फिर तो कुछ भी आ जाए, बट जो प्रोजेक्शंस को लेके कंफ्यूजन हो सकते थे वो मैंने करवा दिया। प्रिज्म को पेपर से पहले मैं आपको प्रिज्म सारे दिखा दूँगा, टेंशन ना लें, ठीक है। The point from which the observer is assumed to view the object is called. तो बच्चों वो पॉइंट जहाँ से ऑब्जर्वर जो है वो व्यू को एज्यूम करता है उस पॉइंट को क्या बोलते हैं? Centre of projection, point of projection, point of observer या व्यू पॉइंट। जल्दी बताएँ, जल्दी बताएँ उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलेंगे। बस ये लास्ट के कुछ क्वेश्चन मैंने ऐसे डाल दिए हैं, दो तीन क्वेश्चन। बताएँ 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 बच्चों। ऑब्जर्वर जहाँ से है बच्चों, ऑब्वियसली बात है, वो क्या कहलाता है आपका? सी, पॉइंट प्रोजेक्शन। ऑब्जर्वर जिस पॉइंट से देख रहा है उस पॉइंट को पूछ रहा है वो। अब तुम तो फिर वही होगा अपने टूरिस्ट स्थल बताओगे, ये कोई वैसा वाला पॉइंट नहीं है बच्चे। आप सोचो कि ये व्यू पॉइंट होगा, अच्छा जहाँ से देख रहा है अच्छा ही देख रहा होगा। That is called centre of projection, that is called centre of projection. उसको बोलते हैं सेंटर ऑफ प्रोजेक्शन, जहाँ से ऑब्जर्वर एज्यूम करते हैं हम कि ऑब्जर्वर देख रहा होगा ऐसे। इसीलिए तो देखो प्रोजेक्शन लाइन जो है वो पैरेलल मानी जाती है, तो पैरेलल प्रोजेक्शन लाइन तो हो ही नहीं सकती। अगर मैं किसी ऑब्जर्वर की एक पॉइंट बना दूँगा कि यहाँ से ऑब्जर्वर देख रहा है, तो फिर सारी लाइन तो जाके कन्वर्ज हो जाएँगी ना वहाँ, तो फिर वो पैरेलल कैसे हुई? तो इसीलिए बच्चों हम ऑब्जर्वर को बोलते हैं कि ऑब्जर्वर इन्फिनिटी में है, क्योंकि इन्फिनिटी में कोई चीज जाएगी तो वो समझो पैरेलल ही मानी जाएगी, समझ रहे ना। इसीलिए यहाँ पे दोनों आंसर होते हैं। समझ में आ गई बात?
ठीक है, हाँ ये कोई लवर्स पॉइंट नहीं है, सेंटर ऑफ प्रोजेक्शन है, ठीक है। व्यू पॉइंट, व्यू पॉइंट के चक्कर मत पड़ना, ठीक है। Orthographic projection is also known as, बच्चों ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन को हम और किस नाम से जानते हैं? क्या सिंगल व्यू प्रोजेक्शन बोलते हैं? नहीं, वो आइसोमेट्रिक को बोलते हैं। क्या टू व्यू प्रोजेक्शन बोलते हैं? नहीं। मल्टी व्यू प्रोजेक्शन, बिल्कुल, this is called a multi view projection, उसको हम मल्टी व्यू प्रोजेक्शन कहते हैं। This is called multi view projection. समझ में आई बच्चों बात? ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए बच्चों आखिरी दो क्वेश्चन, घबराने का बिल्कुल जरूरत नहीं, आखिरी तीन क्वेश्चन बचे हैं। Identify the front view, century बस लगने वाली है, नर्वस 90 है, यहां मत गलत कर देना, सही बताना और ध्यान से देख के देखो मेरे फिगर में क्या खास है। मेरे फिगर में मैंने यहां एक कट मारा हुआ है सिलेंडर में, यहां मैंने कट मारा हुआ है नीचे बॉटम में, बॉटम को मैंने आधा कट करा हुआ है, ठीक है। अब बताओ कि ये आपसे पूछ रहा है आइडेंटिफाई द फ्रंट व्यू, आपको फ्रंट व्यू आइडेंटिफाई, अब ये फ्रंट व्यू है सामने, तो क्या होगा बच्चों, देखो सिलेंडर है तो सिलेंडर तो रेक्टेंगल ऐसे होगा, अब मैंने यहाँ कट मारा हुआ है, कट मारा हुआ है मतलब ऐसा एक स्लॉट काटा हुआ है, तो कुछ ऐसा दिखना चाहिए, ठीक है। बस सिंपल समझ जाओ, तो सामने ही दिख रहा है, दिस इज माई खूबसूरत front view, this is my खूबसूरत फ्रंट व्यू, दिस इज माई, क्या दिखाई देगा, ये, ये कैसा व्यू है, ये मेरा बॉटम व्यू हो सकता है बच्चों, बॉटम व्यू। क्यों? क्योंकि टॉप व्यू से देखोगे तो ये कट तो मुझे हिडन दिखाई देगा ना, this is my top view, समझ रहे हैं ये चीज। और ये मेरा बैक व्यू हो जाएगा क्योंकि पीछे से मुझे वो कट ऐसे दिखाई देगा, यहाँ सामने से तो सीधा सीधा दिखाई देगा। क्लियर है? तो A is the correct answer. Very good very good, अब सही हो गया तुम्हारा दूरदर्शन। नाउ अभी एक स्लॉट वाला देखो बच्चों, बहुत आसान, इसका फ्रंट व्यू बता दो मुझे, इसका फ्रंट व्यू क्या होगा। अब देखो सामने से तो पूरा पूरा रेक्टेंगल ऐसे है, लेकिन बीच में स्लॉट कटा हुआ है, तो स्लॉट कटने के बाद कितनी लाइनें दिखाई देंगी भाई, एक लाइन, दो लाइन और बीच की लाइन, एक लाइन, दो लाइन और बीच की लाइन। क्या ये लाइन सामने फ्रंट व्यू किधर है, फ्रंट व्यू किधर है, एरो कहाँ गया इसका, ओहो यहाँ एरो की बहुत जरूरत थी भाई। चलो मैं दोनों बता देता हूँ, वैसे एरो यही होगा, ऑब्वियस सी बात है, जैसे ऑप्शन दे रखे उसने एरो यही है, एरो मैं बताया था आपको, एरो लगाना भूल गया, एरो बहुत जरूरी है। हाँ एरो ये है तो बताओ क्या है, एरो ये है तो साफ साफ आंसर क्या है, ये दिखाई दे रहा है। ये टॉप व्यू हो गया, ये फ्रंट व्यू हो गया, ये बैक व्यू हो गया, और ये कैसा व्यू है, ये कैसा व्यू है बताओ, ये साइड व्यू है बच्चों, ये साइड व्यू है। तो अगर एरो इधर होता ना तो फ्रंट व्यू ये होता, फिर समझ आ रही बात, एरो इधर होता तो फ्रंट व्यू ये होता, समझ आ रही बात। तो इसलिए थोड़ा सा एरो देख के चलिएगा, नहीं दिया है फिर तो बेस्ट लगे। क्लियर है, क्लियर है बच्चों। आखिरी क्वेश्चन बच्चों आज की रात का, आज की इस जोरदार महफिल का आखिरी क्वेश्चन। बहुत अच्छी बात है आप लोग बने रहे, जमे रहे, ठीक है ना। आइडेंटिफाई द टॉप व्यू बच्चों, टॉप व्यू पहचानो, स्लॉट ऊपर कटा हुआ है, बहुत आसान बच्चों, टॉप व्यू पहचानिए। तो दैट इज सामने सामने आपको दिखाई दे रहा है, टॉप व्यू, टॉप व्यू में गोला, गोले में तीन लाइनें, simple, that is your top view. अब एरो की जरूरत नहीं है, टॉप व्यू के लिए कोई एरो नहीं चाहिए होता बच्चों, सिर्फ फ्रंट और साइड के लिए एरो चाहिए, टॉप व्यू के लिए कोई एरो नहीं चाहिए, ठीक है। बट फिर भी अगर मैं ले लूं इसी को फ्रंट ले लूं तो this is the front view, सामने आपको दिखाई दे रहा है तो ये फ्रंट व्यू होगा, ठीक है। इधर से ले लूं तो ये साइड व्यू होगा, ठीक है। ये ले लूं तो ये बॉटम व्यू होगा, ठीक है ना। डॉटेड लाइन तो नीचे से दिखाई देंगी, डॉटेड क्योंकि नीचे से हिडन है ना, ऊपर से तो साफ दिख रहा है, तो ऊपर से तो ये है। क्लियर है बच्चों, समझ आ गई बात? Very good, very good, be positive, बहुत अच्छे। तो बच्चों इसी के साथ आपका ये जोरदार टॉप हंड्रेड सेशन समाप्त हुआ। इसमें पूरी अच्छी बात ये निकल के आई कि आपको मैंने पूरा प्रोजेक्शन के हिसाब से जितने क्वेश्चन इधर उधर दाएँ बाएँ से इकट्ठे हो सकते थे वो सब करके आपको करवा दिए। बुरी बात जो निकल के आई, बुरी बात कह रहा हूँ सॉरी, जो कमी निकल के आई वो निकल के आई कि आप प्रिज्म इमेजिन करने में थोड़ा सा समस्या आ रही है। तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाएँ, प्रिज्म और एक राइट और लेफ्ट के व्यू को आप समझने में थोड़ा दिक्कत पैदा हो रही है। बिल्कुल बच्चे ऐसे आग वाग अब आप लगा सकते हैं जो जो आप करना चाहते हैं, ठीक है, बट बिल्कुल उसकी टेंशन मत लीजिए बच्चों। ये आग वाग, आग वाग कह रहा हूं मैं, इधर उधर की बातें नहीं करनी चाहिए। मैं क्या बोल रहा हूँ, ये जो राइट साइड व्यू है और प्रिज्म वाला है वो मैं आपको बिल्कुल एक सेशन में एक वीडियो के माध्यम से सारे एग्जाम्पल दिखा दूँ। मैं पिक्चर इकट्ठे नहीं कर पाया इस टाइम पे, क्वेश्चन पे मेरा ज़्यादा ध्यान था, नहीं तो मैं बता देता, मुझे भी नहीं था कि दिक्कत आएगी, मुझे समझाने में दिक्कत आएगी तो फिर आपको समझने में भी आएगी, है ना। तो वो जितने भी ऐसे क्वेश्चन हैं, ठीक है, उन सब के आप आंसर आराम से कर पाओगे। एक बार मैं आपको सब तरह के प्रिज्म दिखा दूँगा, ठीक है, उनके एक्चुअल व्यू देख लीजिएगा, कैसे प्रोजेक्शन बन रहे हैं, शेप्स वो देख लीजिएगा, इमेजेस दिखा दूँगा सारी, बस, और आपका काम जो है वो हो जाएगा। तो चलिए बच्चों, thank you very much. उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा और ये सेशन आप लोगों के लिए फ्रूटफुल रहा होगा। अगर ये मेहनत आपके लिए फ्रूटफुल रही है तो कल भी डेढ़ बजे आइएगा बच्चों, कल भी, कल स्पेशली जो है वो एनएचपीसी के लिए ही टेक्निकल सेशन रखा गया है। फिर आने वाले दिनों में इसरो के लिए भी रखा जाएगा, डब्ल्यूपीएससी के लिए भी रखा जाएगा और बार्क के लिए भी रखा जाएगा और आने वाले और पेपरों के लिए भी रखा जाएगा। इसी तरह से टॉप हंड्रेड, अब ये टॉप हंड्रेड सीरीज की अलग से मैं प्लेलिस्ट बना रहा हूँ जहां पे हम ये टॉप हंड्रेड जो है क्वेश्चन हमेशा करा करेंगे एग्जाम से पहले। तो thank you very much बच्चों, अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सेशन को लाइक करिएगा और नहीं अच्छा लगेगा तो फिर डिसलाइक करने की भी ज़रूरत नहीं है, अपना कुछ और काम करिएगा। चलिए thank you very much guys, thank you very much, thank you, thank you, thank you. ठीक है, हाँ अच्छा, एक बच्चा जनरल इंजीनियरिंग के लिए पूछ रहा था, मैं ऐसे ही बता देता हूँ बच्चों, जनरल इंजीनियरिंग में देखो Mechanical अभी थोड़ा सा टाइम है, Mechanical करने में टेन डेज लगेंगे मात्र बच्चों, सिर्फ इसलिए मैं थोड़ा डिले कर गया कि इलेक्ट्रिकल सिविल आपका बहुत तेजी से चल रहा है, ठीक है, दो दो तीन तीन चार चार क्लासेस उसमें मिल रही हैं ऑलरेडी आपको, ठीक है ना। तो Mechanical के लिए थोड़ा सा रुक जाइए क्योंकि इतने सारे बच्चों की जिम्मेदारी और भी है जिनको साथ साथ पैरेलल में चीज़ें करवानी है दुनिया भर की, तो थोड़ा सा टाइम मिलेगा साथ साथ करेंगे, क्योंकि डेट अचानक आई है पेपरों की, तो हमें भी अपना ही टाइम मैनेज करना है ना, ठीक है ना, आदमी एक लेकिन काम अनेक, ठीक है ना। Thank you very much.
Thank you बच्चों। कल भी और मजा आएगा बच्चों, बहुत अच्छे क्वेश्चंस जो आ सकते हैं, मतलब अच्छे से मतलब ये नहीं होता है कि टफ क्वेश्चन लाने हैं, जो आपके पेपर के रिलेवेंट क्वेश्चंस हैं वो कल मैं आपको करवाऊंगा। फिर इसरो के लिए हम करेंगे, मैथ्स करेंगे, कई सारी चीजें करेंगे। तो बस ये पूरा हफ्ता ऐसे ही जाने वाला है बच्चों, continuous. Thank you very much, thank you, thank you, thank you. चलिए बच्चों, आप भी अब जिसने खाना नहीं खाया वो खाना खा लो।